Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Unrivaled medicine god chapter इक्यासी से नब्बे। चलो भी। जनरल अफेयर विभाग के प्रमुख छात्र, वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन और वह प्रतिभाशाली अर्थ रैंक छात्र जो हाल ही में सुर्खियों में है, मिहिर ने लड़ाई शुरू कर दी। वहां देखने के लिए एक शानदार शो होने वाला है। मिहिर, क्या वह केवल चौथे स्तर के सार क्यूई क्षेत्र में नहीं है? वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन बहुत समय पहले ही आधे चरण वाले स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे में थे। मिहिर संभवतः उसका मैच कैसे हो सकता है? क्या आप बेवकूफ हैं? क्या मिहिर कुछ दिन पहले बंद दरवाजे वाले एकांत में नहीं गया था? वह एकांतवास से बाहर निकल गया है और पहले से ही छठे स्तर के एसेंस क्यूई क्षेत्र में है। क्या कुछ दिनों के लिए बंद एकांत और छठे स्तर का सार क्यूई क्षेत्र? वह व्यक्ति सचमुच एक सनकी है। लेकिन भले ही वह छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे में हो, वह संभवतः वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन का मैच नहीं हो सकता है, है ना? कौन जानता है? मैंने भी अभी अभी अन्य लोगों से सुना है। ऐसा लगता है कि उन दोनों के बीच कोई बड़ी दुश्मनी है जिसने मिहिर को इतना उकसाया कि वह अकादमी के नियम को जानते हुए भी सीनियर अप्रेंटिस भाई लिन को मारना चाहता है। ऐसी कोई बात है? आना, चलो जल्दी से जाकर देखें। मिहिर और लिन तियानचेंग की मौत की खबर तेजी से पूरी डैनवू अकादमी में फैल गई। दो छात्रों ने अकादमी के एक कोने में कुछ देर तक इस पर बहस की और फिर वे शो देखने के लिए दौड़ पड़े, लेकिन उनकी चर्चा दूसरे व्यक्ति के कान तक पहुंच गई। वान युआन तभी पास में था और जब उसने इन दो लोगों की बातचीत सुनी तो उसके चेहरे पर एक ठंडी मुस्कान तैर गई। उन्होंने नहीं सोचा था कि लिन तियानचेंग इतने साहसी थे जो वास्तव में सीधे तौर पर मिहिर को अकादमी के नियमों का उल्लंघन करने के लिए उकसाएंगे। अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह मिहिर था जिसने लिन तियानचेंग को मार डाला या लिन तियानचेंग जिसने मिहिर को मार डाला, वह वहां बैठ सकता था और मछुआरे के लाभ का आनंद ले सकता था। पहले उसने लियू रोशुई को लिन तियानचेंग को उकसाने दिया और वह व्यक्ति वास्तव में इसके लिए गिर गया। लिन तियानचेंग संकीर्ण सोच वाले थे। बस थोड़ा सा कलह बोने से वह मिहिर से ईर्ष्यालु और नफरत करने लगा। इन दो दिनों में वान युआन को अभी भी सिरदर्द हो रहा था क्योंकि मिहिर का सुधार तेजी से हो रहा था। न केवल वह मार्शल पथ पर वान युआन तक पहुंच रहा था, उसने उसे कीमिया पथ पर पूरी तरह से कुचल दिया। किसने सोचा होगा कि लिन तियानचेंग ने सीधे तौर पर मिहिर को उकसाया था। दो लोगों की बातचीत सुनने के बाद वान युआन उत्साहित तो हुआ लेकिन हैरान भी हुआ। मिहिर एकांत में चला गया और बाहर आने के बाद छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे में था। वह फोर्थ लेवल एसेंस क्यूई दायरे में black rank advancement test pass कर सका। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि मिहिर अपनी मौजूदा ताकत से उसे पहले ही पूरी तरह से कुचल सकता है?
बस एक महीना और एक महीने से अधिक और मिहिर और उसकी स्थिति पूरी तरह से पलट गई थी। एक महीने पहले वह मिहिर को आसानी से कुचल सकता था। एक महीने बाद मिहिर पहले से ही एक अस्तित्व में था जिसे वह आदर की दृष्टि से देखता था। बेतुका, आखिर हुआ क्या? वान युआन बहुत दुखी था। किसी को नीचा दिखाने वाले किसी व्यक्ति द्वारा उसके पैरों के नीचे दबा दिए जाने से अधिक दुखी करने वाली कोई बात नहीं है। इस शिकायत को साथ लेकर वान युआन भी आगे बढ़ गया। वह वास्तव में मिहिर को लिन तियानचेंग द्वारा मारे जाने या मिहिर द्वारा लिन तियानचेंग को मारने और फिर अकादमी द्वारा मौत की सजा सुनाए जाने का दृश्य देखना चाहता था। लिन तियानचेंग के सेवन स्टार स्टेप्स को पहले से ही छोटी सफलता के चरण के लिए प्रशिक्षित किया गया था। यह मिहिर के इंस्टेंट फ्लैश से थोड़ा ही तेज था। वर्तमान में मिहिर को पहले से ही एक खतरनाक स्थिति में मजबूर किया गया था। अगर वह लापरवाह होता और मार खाता तो शायद जीत की कोई संभावना नहीं होती। Thunderous fist lightning attribute martial तकनीक श्रेणी से संबंधित था। यह इसी प्रकार आक्रमण शक्ति की ओर झुक गया और यहाँ तक कि इसका सुन्न करने वाला प्रभाव भी पड़ा। जिस क्षण उसे चोट लगी, मिहिर के पास मूल रूप से जवाबी कार्रवाई करने की ताकत नहीं रह गई थी। गति के मामले में मिहिर लिन तियानचेंग को पछाड़ नहीं सके। आक्रमण के मामले में मिहिर पहले ही पहल खो चुका था। वह इस समय बेहद रक्षात्मक स्थिति में थे। हाँ हाँ, दौड़ना, भागते रहें। मुझे इस प्रकार का बिल्ली पकड़ने वाला चूहों का खेल सबसे अधिक पसंद है। अति आत्मविश्वासी पंख, मुझे लगा कि तुम बहुत शक्तिशाली हो। तो क्या आपके पास बस इतनी सी क्षमता है? मिहिर का पीछा करते समय लिन तियानचेंग बेतहाशा हंसे। लिन तियानचेंग को ऐसा लग रहा था जैसे उसके पास अतिरिक्त ताकत है। मिहिर एक बार फिर प्रकट हुआ और लिन तियानचेंग लगभग उसी क्षण उसके पास प्रकट हुआ। जोरदार मुक्का सीधे मिहिर की छाती पर लगा। हालाँकि इस बार मिहिर अप्रत्याशित रूप से भागा नहीं। उसने बिजली की तरह अपना दाहिना हाथ उठाया और उसकी हथेली में सार ऊर्जा फैल गई। Stacking waves layered palm for layer wave. Boom. एक मुट्ठी एक हथेली से टकराई और दोनों लोग टकरा गए और पीछे की ओर उड़ गए। लिन तियानचेंग का शरीर लगभग सात मीटर पीछे की ओर उड़ गया, लेकिन मिहिर दस मीटर तक उड़ गया। बहुत स्पष्ट रूप से इस संघर्ष में मिहिर का पलड़ा भारी रहा। लिन तियानचेंग ने अपने शरीर को स्थिर किया और ठंडे स्वर में हंसते हुए कहा, तो आपने वास्तव में stacking waves layered palm for layer wave में महारत हासिल कर ली है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि आप इतना अहंकारी होने का साहस करते हैं। हालाँकि यह स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम केवल एसेंस क्यूई रियलम्स से निपट सकता है। मुझे संभालने के लिए आपको अभी बहुत लंबा रास्ता तय करना है। अभी क्या आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके हाथ सुन्न हो रहे हैं और आपकी सार ऊर्जा ठीक से प्रसारित नहीं हो रही है? हाँ हाँ हाँ। जैसे ही वह बोला, लिन तियानचेंग बिना रुके बेतहाशा हंसने लगा। अभी मिहिर अभी भी एक बिजली घर के दिल के बारे में अनर्गल बातें कर रहा था, लेकिन अब वह उससे दब गया था। इससे वह बहुत प्रसन्न हुआ। लिन तियानचेंग ने स्वीकार किया कि मिहिर एक प्रतिभाशाली व्यक्ति था।
लेकिन यदि वह प्रतिभाशाली होता तो क्या होता? क्या वह अब भी उससे नहीं हारा? प्रतिभाओं को कुचलने की यह भावना बेहद संतुष्टिदायक थी। मिहिर का दाहिना हाथ कुछ सुन्न हो गया और सार ऊर्जा का संचार भी कुछ रुक गया। इस थंडरस फिस्ट की वास्तव में अच्छी खासी प्रतिष्ठा थी। यह वास्तव में फॉर लेयर वेव के बराबर था। बेशक मिहिर के साथ ड्रॉ करने के लिए थंडरस फिस्ट पर भरोसा करने में सक्षम होने के लिए लिन तियानचेंग को अभी भी अपने खेती क्षेत्र को श्रेय देना होगा। हाफ स्टेप स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र कोई मजाक नहीं था। यह मिहिर से भी ऊंचा लगभग एक प्रमुख खेती क्षेत्र था। अतीत में यह हमेशा मिहिर ही था जो अपने प्रतिद्वंद्वी को कुचलने के लिए गति का उपयोग करता था। उसे उम्मीद नहीं थी कि आज वह गति के मामले में लिन तियानचेंग से पूरी तरह दब जाएगा। गति में लाभ के बिना उसके पास अपनी पूरी शक्ति से आक्रमण करने का कोई रास्ता नहीं था। लिन तियानचेंग ने उसे हमला करने का मौका नहीं दिया। परिस्थिति बहुत प्रतिकूल थी। मिहिर ने अपनी सुन्न अवस्था से राहत पाने के लिए गुप्त रूप से अपनी हथेली में उलझी बिजली की विशेषता सार ऊर्जा को शुद्ध करने के लिए अपनी सार ऊर्जा को घुमाया। लिन तियानचेंग उसे यह अवसर कैसे दे सकता था? सुन्नता से राहत पाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या आप मुझे तीन साल का बच्चा समझ रहे हैं? मरना। ठीक इसी समय लिन तियानचेंग फिर से चले गए। सेवन स्टार स्टेप्स को अंजाम दिया गया और वह मिहिर के सामने पहुंचकर कई मीटर की दूरी पार कर गया। बूम! एक और आदान प्रदान हुआ और दोनों लोग एक बार फिर अलग हो गए। इस बार लिन तियानचेंग केवल छह मीटर पीछे हटे, जबकि मिहिर एक दर्जन मीटर से अधिक पीछे हटे। यह स्पष्ट था कि दाहिने हाथ की सुन्नता से प्रभावित होने के बाद मिहिर का नुकसान और भी अधिक बढ़ गया था। लिन तियानचेंग ने मिहिर को सांस लेने का मौका देने की योजना नहीं बनाई थी। अपनी सांस को समायोजित करने के बाद उसकी थंडरस फिस्ट ने एक बार फिर प्रहार किया। ठीक उसी तरह एक के बाद एक जोरदार मुक्कों से लिन तियानचेंग का फायदा और भी बढ़ गया। सांस। मिहिर का सुधार तेजी से हुआ है, लेकिन उसने खुद को जरूरत से ज्यादा आंका। मैं लिन तियानचेंग को भी जानता हूं। आखिरकार वह एक आधा कदम वाला स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र है और पृथ्वी रैंक में सबसे मजबूत छात्र के रूप में जाना जाता है। मिहिर उसे केवल छठे लेवल एसेंस क्यूई दायरे में चुनौती देना चाहता है। क्या यह सिर्फ इसकी मांग करना नहीं है? एक मंडप में जुओ बुगुई शिकायत कर रही थी। उसके बगल में लॉन्ग टैंग खड़ा था। इतनी बड़ी घटना को लेकर वह स्वाभाविक रूप से सतर्क भी थे। मुझे लगता है कि मिहिर इतना लापरवाह व्यक्ति नहीं है। उसके पास खेलने के लिए कुछ कार्ड हो सकते हैं। दूर से लड़ाई को देखते हुए लॉन्ग टैंग ने भौहें चढ़ा ली। हालांकि जुओ बुगुई सहमत नहीं हुए और उन्होंने कहा, वह और कौन से कार्ड छोड़ सकते थे? मैं स्वीकार करता हूं कि वह वास्तव में एक शीर्ष प्रतिभा है जो हर पचास वर्षों में केवल एक बार प्रकट होती है। यहां तक कि वह आपसे और मुझसे भी आगे निकल गया और उसने वास्तव में फॉर लेयर वेव में महारत हासिल कर ली। लेकिन उसकी फॉर लेयर वेव भी लिन तियानचेंग को संभाल नहीं सकती। वह और कौन सी चालें छोड़ सकता था? इस तरह एक दया। बहुत बुरा। लॉन्ग टैंग की भौहें और भी कड़ी हो गईं। उनका दृष्टिकोण जुओ बुगुई जैसा ही था। वह वास्तव में यह नहीं बता सका कि मिहिर के पास संभवतः और क्या सहारा था। चाहे वह गति हो या आक्रमण, उसे पूरी तरह दबा दिया गया। हार तय थी। हालांकि वह नहीं जानता था कि क्यों, लेकिन उसे सिर्फ यह महसूस हुआ कि मिहिर के पास अन्य कार्ड थे जो उसने अभी तक नहीं दिखाए थे। क्या ऐसा है? वास्तव में तुम्हें भी मेरे जैसा ही एहसास है।
यह मिहिर वास्तव में एक प्रतिभाशाली है, लेकिन वह बहुत क्रोधी और अधीर है। मुझे लगता है कि इसका संबंध उनके अचानक उभरने से है। जुओ बुगुई की बातें लगातार जारी रहीं, लेकिन लॉन्ग टैंग ने कोई ध्यान नहीं दिया। ऐसा लग रहा था कि उन दोनों ने एक मौन सहमति बना ली है। जब भी वे मिलते तो इसी तरह बातचीत करते। शायद आपने जो कहा वह सही है। लेकिन पिछली बार जब वह फ़ी किंगपिंग के साथ डेथ मैच में गया था तो यह मेहर वह व्यक्ति है जो पहले योजना बनाता है और फिर कार्रवाई करता है। वह निश्चित रूप से इतनी लापरवाही से अपनी मौत की ओर नहीं जाएगा। लॉन्ग टैंग अभी भी बहुत आग्रही था। सांस, मैं कहता हूँ तुम इतने जिद्दी क्यों हो? हम इस पर दाव क्यों नहीं लगाते? मैं लंबे समय से आपकी स्पिरिट एसेंस पिल पर लार टपका रहा हूँ। जो बुगुई ने अभी भी लापरवाही से व्यवहार किया। शर्त। लॉन्ग टैंग ने खोजी निगाहों से जूप बुगुई को देखा। यह सही है, शर्त है। क्या आपको नहीं लगता कि मिहिर के पास कोई तुरुप का पत्ता है जो स्थिति को बचा सकता है? हम उनकी जीत और हार पर दाव लगाएँगे। यह कैसा रहा? जो बुगुई ने स्पिरिट एसेंस पिल के लिए अपनी इच्छा को जरा भी छिपाए बिना लॉन्ग टैंग से खुलकर मुलाकात की। स्पिरिट एसेंस पिल एक टियर दो औषधीय गोली थी जिसे डैन वू अकादमी ने लॉन्ग टैंग को प्रदान किया था। यह सफलता दर को बढ़ा सकता है जब एक स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम मार्शल कलाकार एक छोटे रियल की बाधा को 70 परसेंट तक प्रभावित कर रहा था। डैन वो अकादमी की प्रतिभाओं के लिए इस प्रकार की औषधीय गोली निस्संदेह दायरे को तोड़ने के लिए एक चमत्कारिक गोली थी। अन्य लोगों की तुलना में लॉन्ग टैंग और जुओ बुगुई जैसी प्रतिभाओं के पास पहले से ही बाधाओं को पार करने की बहुत अधिक संभावना थी। स्पिरिट एसेंस पिल की मदद से साधना क्षेत्र को तोड़ना वस्तुतः तय हो गया था। यहाँ तक कि तीसरे स्तर के स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे से चौथे स्तर तक एक बड़ी बाधा के लिए भी स्पिरिट एसेंस पिल का 40 परसेंट प्रभाव था। कोई देख सकता था कि यह औषधीय गोली कितनी शक्तिशाली थी। हालाँकि डैन वो अकादमी जैसी जगह पर भी स्पिरिट एसेंस पिल बेहद दुर्लभ थी। यह शायद ही कभी छात्रों को प्रदान किया जाता था। ऐसा इसलिए था क्योंकि Long Tang martial roll of honour में रैंक वन बन गया था, इसलिए अकादमी ने स्पिरिट एसेंस पिल से सम्मानित किया। वह कभी भी इसका इस्तेमाल बर्दाश्त नहीं कर सका और उसने यह नहीं सोचा कि जुओ बुगुई की इस पर लंबे समय से नजर थी। लॉन्ग टैंग ने जुओ बुगुई की ओर देखा और अचानक मुस्कुरा दिया। अच्छा, मैं तुमसे शर्त लगाऊँगा, लेकिन आप दाव के रूप में क्या उपयोग करने का इरादा रखते हैं? लॉन्ग टैंग ने स्पिरिट एसेंस पिल को दाव के रूप में इस्तेमाल किया, इसलिए स्वाभाविक रूप से जुओ बुगुई को भी दाव लगाने के लिए समकक्ष मूल्य की कोई चीज निकालनी पड़ी। जुओ बुगुई इस बात से थोड़ा आश्चर्यचकित थे कि लॉन्ग टैंग कितनी जल्दी सहमत हो गया। उसने यहाँ तक सोचा कि लॉन्ग टैंग सहमत नहीं होगा, इसलिए उसने जानबूझकर उसे उकसाने के लिए शब्दों का इस्तेमाल किया। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह वास्तव में सहमत होगा। हाँ हाँ, चूँकि आप इतने सीधे हैं तो मैं भी इतना कंजूस नहीं हो सकता। पिछले अंतिम परीक्षणों के दौरान मैं एक शिखर टियर दो शार्प हॉर्नेट बीस्ट के आंतरिक कोर को प्राप्त करने के लिए काफी भाग्यशाली था। शर्त के लिए यह कैसा है? जुओ बुगुई जोर से हंसे, जिससे ऐसा महसूस हुआ जैसे उनकी योजना काम कर गई थी। यह सुनकर लॉन्ग टैंग के चेहरे का रंग बदल गया। मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हारे पास इतना अच्छा कुछ है।
एक शिखर स्तर दो तीव्र सींग वाले जानवर का आंतरिक कोर स्वाभाविक रूप से पर्याप्त है। एक पीक टियर दो शार्प हॉर्नड बीस्ट एक पीक स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम मानव मार्शल कलाकार के बराबर था। लेकिन इसकी युद्ध शक्ति उसी क्षेत्र के मानव मार्शल कलाकार से कहीं अधिक थी। यदि कोई crystal formation realm martial artist नहीं होता तो इस राक्षसी जानवर का शिकार करना और उसे मारना बहुत मुश्किल था। Sharp horned beast inner core का उपयोग टियर दो और उससे ऊपर की औषधीय गोली को परिष्कृत करने के लिए किया जा सकता है, इसलिए यह स्पष्ट रूप से एक भाग्य के लायक है। जुओ बुगुई ने मुस्कुराते हुए और गर्व से देखते हुए कहा, मैंने नहीं सोचा था कि तुम लॉन्ग टैंग अपने पूरे जीवन में चतुर रहोगे, लेकिन यह एक बार बेवकूफ़ बन जाओगे। आपकी स्पिरिट एसेंस पिल जल्द ही मेरी होगी। हाँ हाँ हाँ। जरा मिहिर को देखो। वह शायद अब अपना दाहिना हाथ भी नहीं उठा सकता, क्या मैं सही हूँ? उसके पास क्या है? जुओ बुगुई अचानक रुकने से पहले आधे रास्ते में बात कर रहे थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि ठीक इसी समय लिन तियानचेंग और मिहिर की लड़ाई के बीच एक अप्रत्याशित परिवर्तन हुआ था। लिन तियानचेंग लगातार सात, आठ बार मिहिर से भिड़े। उसका पूरा दबदबा था, जबकि मिहिर का दाहिना हाथ पहले से ही लगभग अपंग हो चुका था। लिन तियानचेंग ने एक क्रूर मुस्कान दी और एक और जोरदार मुट्ठी खोली। लेकिन इस बीच मिहिर अपना हाथ तक नहीं उठा पा रहा था। ऐसा लग रहा था कि लिन तियानचेंग ने एक उभरती हुई प्रतिभा को अपनी मुट्ठी में अपंग बनने का दृश्य देखा था। ऐसा प्रतीत हुआ कि मिहिर के पास कोई चाल नहीं बची थी और ऐसी स्थिति में जहाँ उसका दाहिना हाथ अब हिल नहीं सकता था, उसने अपना बायां हाथ उठा लिया। मिहिर की बाईं हथेली बाहर निकली और एक बार फिर लिन तियानचेंग की थंडरस फिस्ट से टकरा गई। सभी को लगा कि इस बार मिहिर ज़रूर मर गया है। लेकिन उनकी चकित आँखों के नीचे लिन तियानचेंग का शरीर कई दर्जन मीटर तक पीछे की ओर उड़ गया। लिन तियानचेंग ने सीधे हवा में खून का एक बड़ा कौर थूक दिया, जिससे उसके कपड़े लाल हो गए। ये आठ परत तरंग। अभी अभी यही था। आठ परत वाली लहर? यह कैसे संभव है? उन्होंने आठ परत वाली तरंग को समझने में केवल एक महीने का समय लगाया। क्या वह अब भी इंसान है? यह बंदा पूरी तरह से इंसानों के दायरे में नहीं आता। एकदम राक्षसी। भले ही वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लॉन्ग उनके सामने खड़े हों, उन्हें अपनी हीनता पर शर्म आएगी। मिहिर की आठ परत वाली लहर ने आसपास के दर्शकों के बीच हंगामा मचा दिया। हर कोई इसके बारे में बात कर रहा था। स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम, आठ लेयर वे। उस मार्शल तकनीक को समझना लगभग असंभव था, जिसे मिहिर ने एक महीने में समझ लिया था। कौन जानता था कि वे क्या सोचेंगे अगर उन्हें पता चले कि मिहिर ने फी किंगपिंग को मारते समय पहले ही आठ परत वाली लहर को समझ लिया था। ऐसा नहीं था कि मिहिर पिटना चाहता था, बल्कि लिन तियानचेंग वास्तव में बहुत मज़बूत था। यदि मिहिर ने शुरू से ही आठ लेयर वेव प्रदर्शित की होती तो लिन तियानचेंग निश्चित रूप से उससे नहीं टकराते। जिस क्षण लिन तियानचेंग इसके खिलाफ सतर्क था, मिहिर आठ लेयर वेव का उपयोग करने पर भी लिन तियानचेंग के लिए ज़्यादा खतरा पैदा नहीं करेगा। अंत में मिहिर की खेती का दायरा बहुत कम था। छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे की सोलह गुना मुक्त शक्ति वास्तव में एक प्रथम स्तर के स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे के मार्शल कलाकार को मारने के लिए पर्याप्त थी। लेकिन लिन तियानचेंग अभी तक मरा हुआ व्यक्ति नहीं था। पृथ्वी रैंकिंग में सबसे मज़बूत के रूप में प्रतिष्ठित होने के कारण लिन तियानचेंग झांग की तरह कुछ स्क्रब नहीं थे।
डैन वो अकादमी के भीतर पृथ्वी रैंकिंग में सबसे मजबूत व्यक्ति कैसे हो सकता है, जहां प्रतिभाएं बादलों की तरह थीं, किसी काम की नहीं। मिहिर ने इसे पहले ही नोटिस कर लिया था जब वह लिन तियानचेंग के साथ मिला। इसलिए वह कमजोर दिखाई दे रहा था ताकि लिन तियानचेंग अपनी सतर्कता कम कर दे। मिहिर की यिन यांग पृथक्करण प्रवाह तकनीक पूर्णता के चरम पर थी, इसलिए बाएं हाथ और दाएं हाथ के बीच का अंतर उनके लिए कोई बड़ी समस्या नहीं थी। जब उसने अपने बाएं हाथ से स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम को अंजाम दिया तो उसकी शक्ति उसके दाहिने हाथ से कमतर नहीं थी। मिहिर ने इस प्रहार के लिए अपने शरीर की लगभग सारी सार ऊर्जा जुटा ली थी। लिन तियानचेंग को बिना तैयारी के पकड़ लिया गया और मिहिर ने उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। जब मिहिर फोर्थ लेवल एसेंस क्यूई दायरे में था, तब वह इल्यूजनरी स्पिरिट टावर में first level spirit condensation realm martial artist को पूरा कर सकता था। अब जबकि वह पहले से ही छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे में था, कोई कल्पना कर सकता था कि इस हथेली में कितनी शक्ति थी। लिन तियानचेंग को जमीन पर गिरने से पहले कई दर्जन मीटर तक पीछे की ओर उड़ते हुए मारा गया था। बेहोश पड़े होने के कारण कोई हलचल नहीं हो रही थी। आसपास बिल्कुल सन्नाटा था। सभी ने मिहिर को ऐसे देखा जैसे उन्होंने कोई राक्षस देखा हो। मंडप में लॉन्ग टैंग को हार्दिक हंसी का एक दुर्लभ अनुभव हुआ। क्या आठ परत वाली लहर है? कमजोर दिखने की एक बेहतरीन युक्ति। भले ही यह षड्यंत्र हो या ताकत, मिहिर शीर्ष पर है। इतना भयानक प्रतिद्वंद्वी। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि तुम जल्दी से बड़े होकर किसी दिन मुझसे लड़ोगे। जुओ बुगुई ने अपना मुंह खोला और फिर से बंद कर दिया। अब तक भी उसे अपने सामने के दृश्य पर विश्वास करने की हिम्मत नहीं हुई। पहले और बाद का अंतर बहुत बड़ा था। इसे डैन वो अकादमी में सबसे कठिन टियर एक मार्शल तकनीक स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम के रूप में जाना जाता था। मिहिर वह व्यक्ति आठ परत वाली तरंग को इतनी जल्दी कैसे समझ सकता है? हाँ हाँ, ऐसा लगता है कि तुम्हें मेरी स्पिरिट एसेंस गोली मिलने की कोई संभावना नहीं है। लॉन्ग टैंग ने मुस्कुराहट के साथ जुओ बुगुई को देखा। मिहिर ने आराम नहीं किया। वह जानता था कि यह हथेली लिन तियानचेंग को मारने के लिए अपर्याप्त थी। वह दूसरी हथेली का अनुसरण करने जा रहा था। तत्काल फ्लैश के साथ लिन तियानचेंग के सामने पहुंचते ही एक और हथेली टूट गई। बूम! जमीन में एक बड़ी गुहिका फूट गई। यह लिन तियानचेंग से चूक गया। कई मीटर दूर लिन तियानचेंग ने मिहिर को जहरीली आंखों से देखा। वह गुस्से से चिल्लाया, मिहिर, तुमने मुझे मजबूर किया। मिहिर, तुमने मुझे मजबूर किया। लिन तियानचेंग ने मिहिर को विषैली दृष्टि से देखा। लिन तियानचेंग की आभा अचानक मजबूत हो गई और आसपास की सार ऊर्जा लिन तियानचेंग की ओर पागलों की तरह बहने लगी। जब मिहिर ने यह देखा तो उसका चेहरा बहुत गंभीर हो गया। देखो जल्दी, वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन, वह वह तोड़ रहा है। वह आत्मा संघनन क्षेत्र में प्रवेश करना चाहता है। वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन बहुत पहले ही आत्मा संघनन क्षेत्र में प्रवेश कर सकते थे। उन्होंने पृथ्वी रैंक उन्नति परीक्षण के लिए केवल आधे चरण स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र में अपनी ताकत को दबाया। अफसोस, वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन को भी मिहिर ने अपनी बुद्धि खत्म करने के लिए मजबूर किया है। किसने सोचा होगा कि वह आठ लेयर वेव में महारत हासिल कर सकता है? यह बत्तीस गुना अधिक शक्ति है।
यह सही है। मिहिर बहुत ताकतवर है। वह केवल छठे स्तर के सार क्यूई दायरे में है और वह वास्तव में आधे चरण वाले स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे के वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन को ऐसी स्थिति में मजबूर कर सकता है। लेकिन सब खत्म हो गया। वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन का स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र में प्रवेश और मिहिर के सभी तुरुप के पत्ते खत्म हो चुके हैं। जीत की अब कोई संभावना नहीं है। भीड़ मिहिर को लेकर स्पष्ट रूप से निराशावादी थी। जब लिन तियानचेंग आधे चरण के स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे में था, मिहिर पहले से ही तनावग्रस्त था। अब जब वह आत्मा संघनन क्षेत्र में प्रवेश कर रहा था तो मिहिर उससे लड़ने के लिए किस चीज का उपयोग कर सकता था? 300 मीटर से अधिक दूर मंडप में जो बुगुई ने भयभीत दृष्टि से अपनी छाती को थपथपाया। अरे बाप रे, इस छोटे मालिक को मौत तक डरा दिया। चिकन चुराने की कोशिश की, लेकिन चावल लगभग खत्म हो गया। मैं शार्प हॉर्नड बीस्ट के अंदरूनी हिस्से को लगभग खोने ही वाला था, जिसे पाने में मुझे बहुत कठिनाई हुई। मैं कहता हूं ओल्ड लॉन्ग, अब क्या आप अपनी स्पिरिट एसेंस पिल सौंप सकते हैं? लॉन्ग टैन ने देखा और चुपके से आ भी भरी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मिहिर ने कैसे गणना की, उसने शायद आखिरी क्षण में लिन तियानचेंग के टूटने की उम्मीद नहीं की थी। वह अब केवल इंतजार ही कर सकता था। हालांकि वह इसे अपने दिल में स्वीकार नहीं करना चाहता था, लेकिन वह जानता था कि मिहिर की जीत की संभावना अधिक नहीं थी। लेकिन उसने जो सोचा वह एक बात थी, वास्तव में उसने जो कहा वह दूसरी बात थी। आप किस बारे में चिंतित हैं? यह अभी खत्म नहीं हुआ है। हे, आप सचमुच तब तक हार नहीं मानेंगे जब तक सारी आशा समाप्त न हो जाए। यह पहले से ही ऐसा है। मिहिर की जीत की दस फीसदी भी संभावना नहीं है। आप अभी भी किस बात पर अड़े हुए हैं? आपने पहले ही कहा था कि उसके सफल होने की संभावना दस परसेंट से भी कम है। जब तक संभावना शून्य नहीं है तब तक आशा है। हालांकि वह जिद्दी था, लॉन्ग टैंग भी ऐसा ही था। जब तक यह वास्तव में निराशाजनक न हो तब तक हार मानना उसके लिए असंभव था। जुओ बुगुई हक्का बक्का रह गया और केवल इतना ही कह सका, ठीक है, आइए बस इंतजार करें और देखें। जब वे लड़ना समाप्त कर लेंगे तब भी क्या आप आज्ञाकारी रूप से स्पिरिट एसेंस पिल नहीं सौंपेंगे? एक अन्य मंडप में एक युवा और एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति अपनी पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़े थे। दूसरे अंकल, आप क्या सोचते हैं? युवक ने अपना मुंह खोला और अधेड़ उम्र के व्यक्ति से पूछा। अगर इस बच्चे को खत्म नहीं किया गया तो वह निश्चित रूप से सुपरिवार के लिए एक आपदा बन जाएगा। मुझे भी ऐसा ही लगता है। मुझे यह भी नहीं पता कि उसे क्या हुआ। इस महीने का सुधार बहुत ही भयानक था। चाहे कुछ भी हो, इस बच्चे को बिल्कुल भी नहीं बख्शा जा सकता। जस्ट ये हैंग से निपटना पहले से ही बहुत परेशानी भरा है। यदि उनके बेटे को बड़ा होने दिया गया तो भविष्य में सुपरिवार को औषधीय जड़ी बूटियों के बाजार से बाहर निकलना पड़ेगा। युवक पूरी तरह सहमत था। उन्होंने सिर हिलाया और पूछा, दूसरे अंकल, अनुशासन कक्ष में। डॉट। चिंता मत करो। मैंने नीचे के लोगों को बहुत पहले ही सूचित कर दिया था कि इस मामले को ऐसे लिया जाए जैसे कि इसका कोई अस्तित्व ही नहीं है।
हम मिहिर और लिन तियानचेंग को पहले लड़ने देंगे। परिणाम चाहे जो भी हो, मिहिर निश्चित रूप से मर चुका है। यह सुनकर युवक ने राहत की सांस ली। पुराने साथियों का वह समूह वास्तव में धैर्यवान बना रह सकता है। दूसरे अंकल, आपने कोई कदम नहीं उठाया और उनमें से किसी ने भी खुद को नहीं दिखाया। ऐसा लगता है कि उनका इरादा भी हमारे जैसा ही है, पहाड़ की चोटी पर बैठकर बाघों की लड़ाई देखना। अधेड़ उम्र का आदमी ठंडे स्वर में हंसा। बाघों को लड़ते हुए देखना। हाँ हाँ, बस दो छोटी बिल्लियां, बस इतना ही। इन दो लोगों में युवा सु परिवार की नई पीढ़ी की प्रतिभा सुयिशान था, जबकि मध्यम आयु वर्ग का व्यक्ति सुयिशान का दूसरा चाचा सुलुबाई था, और वह डैनवू अकादमी के अनुशासनात्मक हॉल के बुजुर्ग भी थे। सच तो यह है कि उन्हें यह समाचार बहुत पहले ही मिल गया था। समय रहते इस लड़ाई को रोकना उनके लिए आसान था। हालांकि अब तक कोई प्रशिक्षक नहीं आया था। ऐसा लग रहा था जैसे हर कोई लिन तियानचेंग और मिहिर को लड़ाई खत्म करने देने के लिए एक मौन समझौते पर पहुंच गया था। मिहिर ने बिना किसी रुकावट के लिन तियानचेंग को उदासीनता से देखा। इसके बजाय उसने चुपचाप एक ट्रांसेंडेंट ग्रेड क्यूई रिटर्निंग पिल निकाली और उसे निगल लिया। जब वह कुछ दिन पहले सुगंधित चिकित्सा मंडप में लौटे तो मिहिर ने और अधिक औषधीय गोलियां परिष्कृत की थीं। उनकी ताकत के साथ टियर एक औषधीय गोलियों को परिष्कृत करना मूल रूप से सरल था। ट्रांसेंडेंट ग्रेड टियर एक क्यूई रिटर्निंग पिल का सेवन करने के बाद मिहिर की सार ऊर्जा तुरंत अपनी चरम स्थिति में वापस आ गई। इस प्रकार का उपचार ऐसा नहीं था जिसका औसत व्यक्ति आनंद ले सके। मिहिर ने क्या खाया? उनकी सार ऊर्जा वास्तव में एक पल में ठीक हो गई। क्या बकवास है! यह निश्चित रूप से क्यूई रिटर्निंग पिल है। लेकिन क्या क्यूई रिटर्निंग पिल इतनी सार ऊर्जा पुनर्प्राप्त कर सकती है? यह शायद ग्रेड अधिक है। सार ऊर्जा को पूरी तरह से ठीक होने के लिए कितने उच्च ग्रेड की आवश्यकता है? यह श्रेष्ठ श्रेणी ट्रांसेंडेंट ग्रेड। मिहिर की औषधीय गोली निगलने की क्रिया ने आसपास के दर्शकों का ध्यान आकर्षित किया। जो बुगुई को जैसे कुछ पता चला और उसने आश्चर्य से कहा, ओल्ड लॉन्ग, मिहिर की छाती को देखो। सार ऊर्जा के पोषण के माध्यम से एक मार्शल कलाकार का शरीर औसत व्यक्ति से अधिक हो जाएगा। स्पिरिट कंडेनसेशन रियलम मार्शल कलाकारों के लिए कई सौ मीटर की दूरी को दूर नहीं माना जाता था। शुरुआत में सभी को इस बात का ध्यान ही नहीं गया कि मिहिर के सीने में कुछ अतिरिक्त भी है, लेकिन औषधीय गोली निगलने की उसकी हरकत ने लोगों का ध्यान उसकी छाती पर लगे बैच की ओर खींच लिया। लॉन्ग टैंग की नजर स्वाभाविक रूप से उस बैच पर पड़ी और उसने अनजाने में एक ठंडी सांस खींची। एस एस एस, यह वास्तव में एक निम्न रैंक कीमिया मास्टर बैच है। लॉन्ग टैंग जो हमेशा शांत रहता था, लगातार आश्चर्यचकित हो गया। एन कोई रास्ता नहीं, वह केवल छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे में है। क्या वह बैज नकली है? जो बुगुई के विचार कई अन्य लोगों के समान थे। उन्हें लगा कि बैज नकली है। यह कैसे संभव है? अल्केमिस्ट एसोसिएशन द्वारा जारी बैज बनाने की हिम्मत कौन करेगा? यह एक व्यक्ति को सभी कीमियागरों का सार्वजनिक शत्रु बना देगा। दफनाने की जगह के बिना वे बिल्कुल मर जाएंगे। लेकिन वह संभवतः अपने छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे की आत्मा शक्ति के साथ टियर दो औषधीय गोलियों को कैसे परिष्कृत कर सकता है?
मुझे याद आया, कई दिन पहले एकेडमी ने ग्रुप टेस्ट का आयोजन किया था। लगता है मिहिर शामिल हो गया। ऐसा लग रहा था जैसे अल्केमिस्ट एसोसिएशन से लौटने के बाद वह एक बंद दरवाजे वाले एकांत में प्रवेश कर गया हो। कहने का तात्पर्य यह है कि जब वह निम्न रैंक कीमिया मास्टर बन गया, तब भी वह केवल चौथे स्तर के एसेंस क्यूई क्षेत्र में था। लॉन्ग टैन भी उसके विश्लेषण से डरकर उछल पड़ा। यदि वास्तव में ऐसा था तो मिहिर सचमुच बहुत राक्षसी था। इस खोज से छात्रों में भारी हंगामा मच गया और सभी बहस करने लगे। निस्संदेह आम सहमति यही थी। यह नकली था। नकली अल्केमिस्ट एसोसिएशन बैज का उपयोग करना, यह मामला अकादमी में किसी की हत्या से कहीं अधिक गंभीर था। सुयिशान का चेहरा गंभीर हो गया। दूसरे अंकल, बैज में क्या है? क्या उसने सचमुच कीमिया मास्टर परीक्षा पास कर ली है? सी युबाई का चेहरा भी बहुत अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन उसने सिर हिलाया और कहा, अगर मिहिर मूर्ख नहीं है तो वह बिल्ला असली होना चाहिए। लेकिन इस गुंडे को अब और भी नहीं बख्शा जा सकता। एक छठे स्तर का सार क्यूई क्षेत्र निम्न रैंक कीमिया मास्टर। अगर दूसरा अंकल उसे मारना चाहता है तो यह इतना आसान नहीं है, है ना? हम एक मृत प्रतिभा अब प्रतिभावान नहीं रहा। क्या वे बूढ़े मूर्ख मेरे सुपरिवार का विरोध कर सकते हैं क्योंकि मैंने अकादमी के नियमों का उल्लंघन करने वाले एक गुंडे को मार डाला था? सुयुबाई ठंडे स्वर में मुस्कुराई। दूसरे अंकल के इरादे हैं, डॉट। सुयुबाई ने अपना गला घुमाया और गुस्से से कहा, जब तक वे लड़ाई खत्म नहीं कर लेते तब तक प्रतीक्षा करें। मैं सीधे वहां जाऊंगा और मिहिर को खत्म कर दूंगा। जियांग यून्हे ने मिहिर के निम्न रैंक कीमिया मास्टर के रूप में आगे बढ़ने की बात को प्रचारित नहीं किया। इसलिए केवल फेंग रुओकिंग और वे छात्र जिन्हें स्वर्गीय दाओ शपथ लेने के लिए मजबूर किया गया था, वे जानते थे कि उन्होंने अकादमी के भीतर कीमिया मास्टर बैज प्राप्त किया था। प्रारंभ में यह बैज मिहिर के लिए अपरिहार्य नहीं था, लेकिन यह कुछ ऐसा था जिसे बचाने के लिए लुएर ने अपना जीवन लगा दिया, इसलिए यह स्वाभाविक रूप से मिहिर के लिए असाधारण बन गया। मिहिर ने लुएर को फेंग रुओकिंग को सौंपने के बाद गंभीरता से बैज लगाया। उनका दिखावा करने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन फिलहाल इस पर बड़ा हंगामा हो रहा है। मिहिर और लिन तियानचेंग ने दूर से एक दूसरे का सामना किया। थोड़ी देर तक समायोजन करने के बाद वे अपनी इष्टतम स्थिति में आ गए। उन्होंने लिन तियानचेंग की सफलता को बाधित नहीं किया क्योंकि यह बेकार थी। लिन तियानचेंग ने लंबे समय से आत्मा संघनन क्षेत्र को समझा था और वह किसी भी समय इस सीमा को पार कर सकता था। वह हमेशा केवल अपने साधना क्षेत्र को दबाता रहा था और सार ऊर्जा को तरल अवस्था में संपीड़ित करने का चरण पूरा नहीं किया था। भले ही मिहिर ने अभी लिन तियानचेंग पर एक आश्चर्यजनक हमला किया, लेकिन वह भी उसकी सफलता को नहीं रोक सका। इसलिए वह समय का उपयोग अपनी स्थिति को समायोजित करने के लिए भी कर सकता है। सार ऊर्जा तूफान के विघटन के बाद लिन तियानचेंग की आभा अचानक बढ़ गई और सार ऊर्जा बेतहाशा फैल गई। हाँ हाँ हाँ, यह आत्मा संघनन क्षेत्र है। मिहिर, तुमने यह मांगा था, अब देखते हैं तुम मुझे कैसे मारोगे। अंदर घुसने के बाद लिन तियानचेंग को महसूस हुआ कि उसके शरीर में शक्ति फूट रही है, जैसे कोई बाढ़ का द्वार खुल गया हो। इस समय उसे ऐसा भी लगा जैसे वह अजेय है।
एक बड़े दायरे को तोड़ना बेहद असाधारण बात थी, चाहे वह कोई भी हो। हालाँकि लिन तियानचेंग मेहर के चेहरे पर किसी भी प्रकार की घबराहट देखने में असफल रहे, जिससे वह कुछ हद तक निराश हो गए। यही वह चीज़ है जिस पर तुमने भरोसा किया था। क्या आपको लगता है कि आत्मा संक्षेपण क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद आपने मुझे पा लिया है? मिहिर ने लापरवाही से कहा। हम तो क्या हुआ अगर ऐसा है? अब जब हम एक बड़े दायरे से अलग हो गए हैं तो आपको मुझसे लड़ने की क्या ज़रूरत है? तुम आज अवश्य मर जाओगे, लिन तियानचेंग उदास होकर मुस्कुराए। अपरिपक्व मिहिर ने यह शब्द बड़ी शांति से उगल दिया। क्या कहा आपने? लिन तियानचेंग भड़क उठा। क्या यह सिर्फ़ खेती के दायरे को तोड़ना नहीं है? मैं आपके दर्शन के लिए सफलता प्राप्त करूँगा। जो कहा, उसे सुनकर ऐसा लगा जैसे दायरे से बाहर निकलना उतना ही सरल है जितना कि खाना और सोना। लिन तियानचेंग हँसी से दहाड़ उठा। आप अभी अभी छठे स्तर के सार क्यूई क्षेत्र में पहुँचे हैं और आपने अपने साधना क्षेत्र को समेकित भी नहीं किया है, फिर भी आप अभी भी साधना क्षेत्र में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं। ठीक है, मैं देखूँगा कि आप किस प्रकार साधना क्षेत्र में सफलता प्राप्त करते हैं। फिर ध्यान से देखो। इतना कहने के बाद मिहिर ने एक औषधीय गोली निकाली और निगल ली। यह बिल्कुल पाँच तत्व स्पिरिट लिंक गोली थी। यह देखकर लिन तियानचेंग का चेहरा बदल गया और उसे अचानक एक बुरा अंदाज़ा हुआ। शुरू में उन्होंने इसके बारे में कुछ नहीं सोचा। लेकिन यह देखकर कि मिहिर वास्तव में खेती के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए एक औषधीय गोली का उपयोग करना चाहता था, वह मदद नहीं कर सका लेकिन अपने पहले के शब्दों पर पछतावा हुआ। हालाँकि लिन तियानचेंग ने यह नहीं सोचा था कि ऐसी कोई औषधीय गोली है जो सीधे तौर पर सफलता दिला सकती है, फिर भी उन्होंने तुरंत प्रतिक्रिया दी। यह एक मृत्युदंड था। लिन तियानचेंग अपने शब्दों और अन्य बातों से पीछे हटने से परेशान नहीं हो सकते थे। सेवन स्टार स्टेप्स पूरी ताकत से सक्रिय हो गए क्योंकि बिजली की चमक के साथ उसकी मुट्ठी मिहिर की ओर टूट गई। उनके कार्यों से उपहास की लहर दौड़ गई। ज़ाहिर है, इसे सभी के तिरस्कार का सामना करना पड़ा। अभी वह अभी भी उसे सफलता देखना चाहते थे के बारे में बात कर रहा था। लेकिन अब उसने अपने ही मुँह पर हमला कर दिया और चुपचाप उस पर हमला कर दिया। हद दर्जे की बेशर्मी। वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन कम से कम एक स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम मार्शल कलाकार हैं। वह इतना बेशर्म कैसे हो सकता है? सांस। यदि कोई व्यक्ति बेशर्म है तो वह अजय होगा। अगर उनकी त्वचा मोटी हो तो क्या करें? बकवास मत करो। यह एक मौत का मुकाबला है। अगर मिहिर सिर्फ़ झांसा दे रहा था तो सब ठीक है। यदि वह वास्तव में साधना क्षेत्र को तोड़ सकता है और सातवें स्तर के साथ क्यूई क्षेत्र तक पहुँच सकता है तो यह एक और छोटे चरण को आगे बढ़ाना होगा। बहुत बढ़ जाएगा खतरा। यदि वह आठ परत की लहर को उजागर करता है तो शक्ति कितनी भयावह होगी। आप ठीक कह रहे हैं। लेकिन मुझे अब भी लगता है कि ये बहुत बेशर्मी है। ज़िंदा इंसान को चेहरे की ज़रूरत होती है, जैसे ज़िंदा पेड़ को छाल की ज़रूरत होती है। अगर नहीं कर सकते तो इतनी बातें मत करो। वहाँ बहुत सारे लोग देख रहे हैं। मैंने कभी किसी ऐसी औषधीय गोली के बारे में नहीं सुना जो सीधे तौर पर खेती का दायरा बढ़ा सके। पता नहीं मेहर झूठा शक्ति प्रदर्शन कर रहा हो, यदि वह वास्तव में साहसिक मोर्चा खोल रहा है तो इस बार यह वास्तव में गंभीर होने वाला है। कुछ ठीक नहीं है।
वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन की मार्शल तकनीक अब थंडरस फिस्ट जैसी नहीं लगती। एस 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 यह सच है। वह है। थंडरस फिस्ट का उन्नत संस्करण, निम्न ग्रेड टियर दो मार्शल तकनीक, टेन डायरेक्शनल लाइटनिंग मूवमेंट। सात सितारा कदम और दस दिशात्मक बिजली आंदोलन। क्या यह केवल लोगों को धमकाना नहीं है? निम्न श्रेणी की टियर दो मार्शल तकनीक, ten directional lightning movement, thunderous fist का उन्नत संस्करण था जो उसी मूल से उत्पन्न हुआ था। अभी एक या दो दिन नहीं हुए थे जब लिन तियानचेंग ने दस दिशात्मक बिजली आंदोलन की खेती की थी। वह बहुत पहले ही छोटी सफलता के चरण तक पहुँच चुका था। आधे कदम वाले स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र की ताकत के साथ इल्यूजनरी स्पिरिट टावर से गुजरने की इच्छा रखते हुए लिन तियानचेंग केवल अपनी मार्शल तकनीकों पर काम कर सकते थे। बहुत स्पष्ट रूप से थंडरस फिस्ट जैसी टियर एक मार्शल तकनीक शुरू से ही उस प्रभाव को प्राप्त करने में असमर्थ थी। जब तक यह स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम या एब्सोल्यूट यांग फिंगर जैसी कुछ बीमार टियर एक मार्शल तकनीक नहीं थी, स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम्स के लिए खतरा वस्तुतः शून्य था। यह सिर्फ इतना था कि लिन तियानचेंग की धारणा में कमी थी और वह अंतः दस दिशात्मक बिजली आंदोलन की महान सफलता के चरण को समझने में असमर्थ थे। इसलिए वह अर्थ रैंक एडवांसमेंट टेस्ट में असफल होते रहे। अतीत में उन्होंने दस दिशात्मक बिजली आंदोलन को सक्रिय करने के लिए आधे चरण आत्मा संक्षेपण क्षेत्र की ताकत का उपयोग किया था, इसलिए शक्ति स्वाभाविक रूप से बहुत कम हो गई थी। वर्तमान में लिन तियानचेंग पहले से ही एक वास्तविक प्रथम स्तरीय आत्मा संघनन क्षेत्र था। दस दिशात्मक बिजली आंदोलन को उजागर करने का उल्लेख एक ही सांस में नहीं किया जा सकता है। मिहिर ठंडे स्वर में हंसा। उसने पहले अनगिनत लोगों को पढ़ा था और जानता था कि लिन तियानचेंग जैसा घृणित व्यक्ति अपनी बात नहीं रखेगा, तो वह बहुत पहले से तैयार था। स्टैकिंग तरंगे स्तरित पाम, आठ परत तरंग बनाम दस दिशात्मक बिजली आंदोलन। एक मुट्ठी और एक हथेली फिर टकराई। बूम! इस बार हंगामा पिछली बार से भी ज्यादा था। जहां दोनों लोग भिड़े वहां जबरदस्त विस्फोटक आवाजें आईं। लिन तियानचेंग और मिहिर एक बार फिर उड़ गए। हालांकि लिन तियानचेंग इस बार केवल कुछ कदम पीछे हटे, जबकि मिहिर ने अपना गुरुत्वाकर्षण केंद्र खो दिया और जमीन पर गिर गया। जैसे ही वह गिरा, मिहिर की अंतरात्मा कांप उठी और उसने मुंह से खून उगल दिया। यह साधना क्षेत्र का दमन था। स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम का उपयोग करके टियर दो मार्शल तकनीक को उजागर करने में असाधारण शक्ति थी। भले ही मिहिर के पास सोलह गुना अधिक शक्ति थी, फिर भी उसे भारी चोटें आईं। यदि अतीत में लिन तियानचेंग पृथ्वी रैंक उन्नति परीक्षा उत्तीर्ण करने से थोड़ा ही दूर था, तो यदि वह अब भाग लेने जाता तो वह आसानी से उन्नति कर सकेगा। बीच का अंतर रत्ती भर भी नहीं था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मिहिर कितना मजबूत था, वह सिर्फ छठे स्तर का सार क्यूई क्षेत्र था। शुरुआत में दोनों लोगों के क्षेत्रों के बीच अंतर बहुत बड़ा था। अब वे एक बड़े दायरे से भी अलग हो गए थे। दोनों के बीच झड़प के बाद मिहिर को एक और खून की उल्टी हुई। यह पहले से ही बहुत बीमार था। मैं अब और नहीं देख सकता। यह बहुत बेशर्मी है।
हाँ, एक टियर दो मूवमेंट तकनीक एक अत्यंत उच्च आक्रमण शक्ति टियर दो लाइटनिंग एट्रीब्यूट मार्शल तकनीक के साथ मिलकर। मिहिर का कितना नुकसान हुआ है? अगर स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम पूरा हो गया तो मिहिर के पास अभी भी जीतने का मौका हो सकता है। सांस। इस तरह एक गया। मिहिर जैसा प्रतिभाशाली व्यक्ति वास्तव में ऐसे ही गिर गया। अय्या, मैं यहाँ मर रहा हूँ। क्या मिहिर ने जो औषधीय गोली खाई उसका कोई असर हुआ? शीघ्र सफलता। मिहिर की चोट से कई लोगों की सहानुभूति जगी। लिन तियानचेंग की अभी अभी की हरकतों ने उसे पहले ही पूरी तरह से अमानवीय बना दिया था। ताकतवर की हमेशा दूसरों द्वारा प्रशंसा की जाएगी। मिहिर ने आत्मा संघनन क्षेत्र से इस हद तक लड़ने के लिए अपने छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे की खेती का उपयोग किया। किसी को तो कहना ही पड़ेगा, यह चमत्कार था। आखिरकार एसेंस क्यूई दायरे से जूझ रहा स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र पूर्ण दमन का प्रतिनिधित्व करता है। भले ही वह लॉन्ग टैंक था, जब वह नौवे लेवल एसेंस क्यूई दायरे में था, तब वह earth rank advancement test pass कर सकता था। लेकिन अब वह निश्चित रूप से वर्तमान लिन तियानचेंग का मुकाबला नहीं था। फिर भी मिहिर ने इस प्रकार की निरपेक्षता को उलट दिया था। उसने सभी की प्रशंसा जीत ली। आपकी बहन, ये मिहिर सचमुच झांसा दे रहा था। मुझे डरा दिया। मुझे लगा कि स्पिरिट एसेंस पिल जो पहले ही मेरे हाथ में आ चुकी है। ऊपर मंडप में जुओ बुगुई बीच में बात कर रहा था जब वह अचानक रुक गया, क्योंकि मिहिर की आभा इस समय लगातार बढ़ रही थी। हालाँकि उसकी खांसी में खून आ रहा था, मिहिर की आभा लगातार बढ़ती जा रही थी। दस दिशात्मक बिजली आंदोलन के प्रभाव को बेअसर करने के लिए आठ परत वाली लहर के साथ मिहिर की चोटें वास्तव में उतनी गंभीर नहीं थीं। हर किसी की चकित आँखों के नीचे मिहिर का साधना क्षेत्र तेजी से सातवें स्तर के सार क्यूई क्षेत्र में पहुँच गया। सातवें स्तर के एसेंस क्यूई दायरे तक पहुँचने का मतलब एसेंस क्यूई दायरे में अंतिम छोटे चरण में कदम रखना है। मिहिर की ताकत निश्चित रूप से बहुत बड़ी होगी। हालाँकि मिहिर ने भीड़ में जो आश्चर्य पैदा किया वह कम नहीं हुआ था। सातवें स्तर के एसेंस क्यूई दायरे को तोड़ने के बाद मिहिर की आभा कमजोर नहीं हुई। उन्होंने सातवें स्तर के एसेंस क्यूई दायरे के शिखर तक चार्ज करना जारी रखा। एक सांस में मिहिर सातवें स्तर के एसेंस क्यूई दायरे के शिखर पर पहुँच गया और फिर उसने आसानी से आठवें स्तर के साथ क्यूई क्षेत्र की दहलीज को पार कर लिया। तभी मिहिर की आभा धीरे धीरे स्थिर हो गई, आठवें स्तर के साथ क्यूई क्षेत्र पर रुक गई। बकवास। मिहिर ने कौन सी औषधीय गोली खाई? वास्तव में दो छोटे क्षेत्रों में सीधे सफलता हासिल करने के लिए। क्या बकवास है? यदि किसी के पास इस प्रकार की औषधीय गोली हो तो क्या लड़ाई के लिए कूदना खेलने जैसा नहीं होगा? हे हे, ऐसा लगता है कि वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन ने खुद को मौके पर रख लिया है। अभी मिहिर की खेती का दायरा बहुत कम था, इसलिए अगर वह आठ लेयर वेव का इस्तेमाल करता तो भी वह उसे धमकी नहीं दे सकता था। लेकिन अब मिहिर की आठ परत वाली लहर भयानक होगी। हाँ, यदि वे फिर से भिड़े तो विजेता का निर्धारण करना कठिन होगा। फाइव एलिमेंट्स स्पिरिट लिंक गोली एक औषधीय गोली थी जो दैवीय क्षेत्र से संबंधित थी। एक नश्वर देश ने स्वाभाविक रूप से इसके बारे में पहले नहीं सुना था। इस प्रकार की औषधीय गोली वास्तव में बहुत शक्तिशाली थी, लेकिन इसकी कमियाँ भी थीं। औषधीय प्रभाव खत्म होने के बाद मार्शल कलाकार का शरीर ढह जाएगा क्योंकि वह उस ताकत को संभाल नहीं सकता था जो उनके दायरे से संबंधित नहीं थी। और five elements spirit link pill का औषधीय प्रभाव केवल धूप की एक छड़ी जलाने में लगने वाले समय तक ही कायम रह सकता है।
एक बार जब समय खराब हो जाएगा तो मिहिर के पास युद्ध करने की कोई क्षमता नहीं रह जाएगी और वह केवल लोगों को उसे तराशने दे सकता है। इसलिए मिहिर को इसे अब तेजी से खत्म करना होगा। आठवें स्तर का सार क्यूई क्षेत्र अब देखने के लिए एक अच्छा शो है। ऐसी औषधीय गोली कैसे हो सकती है? मैंने इसके बारे में पहले कभी नहीं सुना। यह बहुत बेशर्मी है। आह, मेरी आत्मा सार गोली। मेरे तीव्र सींग वाले जानवर का आंतरिक भाग जुओ बुगुई अपने सदमे से उबर गया और उसने पीड़ा से अपनी छाती पीट ली। दूसरी ओर लॉन्ग टैंग इतनी स्पष्टता से देख रहा था मानो धधकती हुई आग को देख रहा हो। उन्होंने भौहें सिकोड़कर कहा, इस औषधीय गोली की निश्चित रूप से एक समय सीमा है। अगर मिहिर लिन तियानचेंग को जल्दी खत्म नहीं कर सका तो वह सचमुच मर जाएगा। जुओ बुगुई ने आश्चर्य से कहा, तो यह मामला है। जैसा कि मैंने कहा कि यदि एक औषधीय गोली खाने से दो छोटे क्षेत्र बढ़ सकते हैं तो खेती करने का क्या मतलब है? लेकिन समय सीमा होने पर भी यह औषधीय गोली बहुत भयानक है। युद्ध में कूदने के लिए यह वास्तव में एक आवश्यक औषधीय गोली है। लॉन्ग टैंग ने सहमति जताते हुए कहा, यह सही है। आठवें स्तर का सार क्यूई क्षेत्र आठ परत तरंग के साथ युग्मित है। मिहिर के पास वास्तव में अब लिन तियानचेंग के साथ युद्ध करने की पूंजी है। तथापि वे सर्वश्रेष्ठ स्तर पर हैं। उनमें से कोई भी दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यदि मिहिर के पास कोई अन्य छिपा हुआ कार्ड नहीं है, जीत की संभावना बहुत अच्छी नहीं है। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी स्पिरिट एसेंस गोली फिर से मेरी जेब में प्रवेश करने वाली है? जुओ बुगुई जोर से हंसे। लॉन्ग टैंग मुस्कुराया और चुप रहा। उधर सु फैमिली के चाचा भतीजा मिहिर की हरकतों से बार बार चौंक रहे थे। ये औषधीय गोलियां निश्चित रूप से ये हैंग द्वारा परिष्कृत नहीं हैं, अन्यथा वान डोंगहाई को बहुत पहले ही राजधानी से बाहर खदेड़ दिया गया होता। मिहिर के पीछे निश्चित रूप से एक बेहद शक्तिशाली कीमियागर है, सुलुबाई ने उदास होकर कहा। सुयिशान का चेहरा भी अच्छा नहीं लग रहा था। अगर ऐसा है तो क्या हमें बर्तन बचाने के लिए चूहे को नहीं छोड़ना पड़ेगा? क्या हो अगर? कोई बात नहीं अगर। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कीमियागर कितना शक्तिशाली है, क्या वह ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय से अधिक मजबूत हो सकता है? ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय में हमारे सुपरिवार की शक्ति के साथ हमें उकसाने की हिम्मत कौन कर रहा है? सुयुबाई ने सीधे सुयिशान की बात काट दी। दूसरे अंकल बुद्धिमान हैं। चूंकि उस कीमियागर ने उसे डैन वो अकादमी में प्रवेश करने दिया था, इसलिए अगर मिहिर को अकादमी के नियमों का उल्लंघन करने के बाद मौत की सजा दी जाती तो उसके पास कहने के लिए कुछ नहीं होता। ये तो कमाल की सोच है। यह संसार सदैव शक्ति से ही चला है। जब तक हम पर्याप्त रूप से मजबूत हैं, तब तक उसे मारने का मतलब है कि वह मर गया। वह हमारा क्या बिगाड़ सकता है? एक कीमियागर की ताकत इतनी महान नहीं होती तो भले ही वह एक कीमिया किंग हो, वह क्या कर सकता है? क्या आप इसे अभी देखते हैं? मिहिर ने अपने मुंह के कोने से खून पोंछा और ठंडी मुस्कान के साथ कहा। लिन तियानचेंग का चेहरा उतर गया, लेकिन वह जिद्दी बना रहा और उसने कहा, हम्फ हम्फ, यह खेती के दायरे में सिर्फ एक अस्थायी वृद्धि है। आकर्षक, लेकिन बिना सार के क्या फायदा? यह बिना सार के आकर्षक है या नहीं, क्या आप कोशिश करने के बाद नहीं जान पाएंगे? मिहिर ने तिरस्कारपूर्वक लिन तियानचेंग पर अपनी उंगली उठाई। इस तथ्य को एक तरफ रखते हुए कि आप एक नकली आठवें स्तर के साथ क्यूई दायरे हैं, भले ही आप एक वास्तविक आठवें स्तर के साथ क्यूई दायरे हों तो भी आप क्या कर सकते हैं?
बिजली लिन तियानचेंग की मुट्ठी के चारों ओर नाचने लगी और उसके सेवन स्टार स्टेप्स एक बार फिर सक्रिय हो गए। मिहिर ने ठंडी हँसी दी और फिर से आठ लेयर वेव से हमला कर दिया। आभा पहले से कहीं अधिक मज़बूत थी। सातवें स्तर के सार क्यूई क्षेत्र को पार करने के बाद मिहिर की ताकत एक और छोटी अवस्था में बढ़ गई और आठ परत तरंग की शक्ति असाधारण हो गई। एक क्षण में एक मुट्ठी और एक हथेली का मिलन हुआ। लेकिन तभी एक असामान्यता उत्पन्न हो गई। जैसे ही वे दोनों एक दूसरे से कुछ ही कदम की दूरी पर थे, मिहिर ने अचानक अपनी हथेली को उंगली में बदल लिया। एक बिल्कुल शक्तिशाली शक्ति उंगलियों से फूट पड़ी। प्रारंभ में लिन तियानचेंग आत्मविश्वास से भरे हुए थे। लेकिन अब जैसे ही मौत की गंध सीधे सामने से आने लगी, उसकी अभिव्यक्ति काफ़ी बदल गई। वह मिहिर की उंगलियों से अदृश्य शक्ति के आतंक को महसूस कर सकता था। यद्यपि क्षेत्र बड़ा नहीं था, बल का वह छोटा दायरा अतुलनीय रूप से शक्तिशाली था। हालाँकि इस समय उसकी गति पहले ही सीमा तक पहुँच चुकी थी और पैंतरेबाजी करने की कोई गुंजाइश नहीं थी। चंद कदमों की दूरी बहुत कम थी। पलक झपकाने का भी समय नहीं था। लिन तियानचेंग अपनी पूरी ताकत से इस उंगली से बचना चाहता था, लेकिन अपने शरीर की प्रतिक्रिया के कारण वह ऐसा नहीं कर सका। मिहिर ने बहुत पहले ही समय की सटीक गणना कर ली थी और लिन तियानचेंग को चाल बदलने का समय नहीं दिया। उसका लक्ष्य हत्या करना था, छींटाक्षी करना नहीं। वह संभवतः लिन तियानचेंग को चीज़ों को बदलने का मौका कैसे दे सकता है? आह! लिन तियानचेंग की सुरक्षात्मक सार ऊर्जा को कागज़ की तरह छेद दिया गया था। अदृश्य शक्ति तुरंत लिन तियानचेंग की मुट्ठी में घुस गई, लेकिन गति कम नहीं हुई क्योंकि यह सीधे उसके दिल में घुस गई। लिन तियानचेंग का शरीर कमज़ोर होकर ज़मीन पर गिर गया। वह अब सांस नहीं ले रहा था। बिल्कुल यांग उंगली। ये थी मिहिर की असली जानलेवा चाल। इस दौरान मिहिर ने खेती के अलावा ज़्यादातर समय एब्सोल्यूट यांग फिंगर पर बिताया। अब उनकी एब्सोल्यूट यांग फिंगर पहले से ही बड़ी सफलता के चरण में विकसित हो चुकी थी। यह तकनीक absolute yang finger, spirit bristle nine yang divine art की एक पूरक मार्शल तकनीक थी। इसका कोई निश्चित ग्रेड नहीं था। यदि किसी को इसे ग्रेड देना है तो इसे टियर एक मार्शल तकनीकों की सीमा से संबंधित होना चाहिए। बात सिर्फ़ इतनी थी कि कठिनाई या शक्ति पैदा करने के बावजूद टियर एक मार्शल तकनीकों की तुलना इससे नहीं की जा सकती थी। महान सफलता के चरण में प्रशिक्षित एब्सोल्यूट यांग फिंगर की शक्ति पहले से ही निम्न श्रेणी की टियर दो मार्शल तकनीकों से कमतर नहीं थी। केवल मिहिर ही इसे इतने कम समय में बड़ी सफलता के स्तर तक प्रशिक्षित कर सकते थे। यदि यह कोई और होता तो वे इसे इस स्तर तक प्रशिक्षित भी नहीं कर पाते, भले ही उन्हें 10-20 साल भी दिए जाते। किसी को यह जानना होगा कि मिहिर ने स्टैकिंग वेव्स लेयर्ड पाम आठ लेयर वेव की खेती के लिए केवल तीन दिनों का उपयोग किया। वह उसने सचमुच ऐसा किया। छठे स्तर के सार क्यूई क्षेत्र ने वास्तव में प्रथम स्तर के आत्मा संघनन क्षेत्र को मार डाला। अभी क्या हुआ? वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लिन जिस कदम से प्रभावित हुए, वह आठ परत वाली लहर नहीं लग रही थी। मिहिर सचमुच बहुत डरावना है। वह वास्तव में युद्ध करने के लिए एक प्रमुख क्षेत्र को पार कर सकता है और यहाँ तक कि अपने प्रतिद्वंद्वी को भी मार सकता है।
इन छात्रों की दृष्टि क्षमता अपर्याप्त थी और उन्होंने मिहिर को अपनी अंतिम चाल बदलते हुए स्पष्ट रूप से नहीं देखा। हालाँकि परिणाम एक नज़र में स्पष्ट था। मिहिर ने कुछ ऐसा किया जिसकी कल्पना करना भी उनके लिए मुश्किल था। लिन तियानचेंग को मारने के बाद मिहिर भी थक गया था। वह अपनी उंगली भी नहीं उठा पा रहे थे। इस पूरी लड़ाई के दौरान मिहिर ने हमेशा निचला हाथ बरकरार रखा। उसका शरीर पहले से ही चोटों से भरा हुआ था। यहाँ तक कि उन्होंने अंतिम प्रहार के लिए भी अपना सब कुछ झोंक दिया, जिससे उनकी चोटें बढ़ गईं। ओ मिहिर ने एक लंबी सांस छोड़ी। लेकिन ठीक इसी समय मिहिर को अपनी खोपड़ी में झुनझुनी महसूस हुई। एक आभामंडल इतना शक्तिशाली है कि उससे बंधे लोगों का दम घोंट सकता है। ढीठ मिहिर, अकादमी के भीतर अपने साथी छात्र को मारने का साहस करना। अनुशासनात्मक हॉल के प्रथम बुज़ुर्ग के रूप में मैं तुम्हें मृत्युदंड की सजा देता हूँ। अचानक एक ऊँची आवाज़ सुनाई दी, जिसने एक बार फिर से हर किसी की नसें, जो अभी अभी ढीली हो गई थीं, फिर से कस गईं। यह रोना बहुत अप्रत्याशित था। कोई भी समय पर प्रतिक्रिया देने में कामयाब नहीं हुआ। जब तक सभी ने इस पर प्रतिक्रिया व्यक्त की, तब तक एक छाया बिजली की तरह भीड़ को पार करते हुए मेहर के सामने आ चुकी थी। इस आभा से बंद होकर मेहर लगभग दम घुटने से बेहोश हो गया। यह आभा बहुत प्रबल थी। इस तथ्य को नजरअंदाज करते हुए कि मेहर इस समय बिना तेल के दीपक की तरह पूरी तरह से सूखा हुआ है, भले ही वह अपनी चरम स्थिति में हो, इस आघात से बचना असंभव होगा। मेहर को भी उम्मीद नहीं थी कि कोई इतना बेशर्म होगा कि उस पर हमला कर देगा। क्या ऐसा हो सकता है कि उनकी पीढ़ी का कोई कीमिया सम्राट इस तरह इतनी बुरी तरह मर जाएगा? दरअसल मेहर ने पहले से ही चीज़ों की योजना बना ली थी। भले ही उसने किसी की हत्या कर दी हो, उसे मृत्युदंड दिए जाने से पहले कम से कम उच्च स्तर के मुकदमे से गुजरना होगा। और इस दौरान उनके लिए चीज़ों को बदलने का एक दौर था। कौन सी शक्ति उसके द्वारा प्रदर्शित कीमिया और मार्शल प्रतिभा के आधार पर उसे अपने वश में नहीं करना चाहेगी? हालाँकि मिहिर ने कितनी भी गणना की हो, उसे उम्मीद नहीं थी कि लिन तियानचेंग को मारने के ठीक बाद इतना शक्तिशाली प्रतिद्वंद्वी उस पर गुप्त हमला करने के लिए घात लगाकर बैठा होगा। मिहिर ने स्वीकार किया कि अकादमी में उसका सबसे बड़ा दुश्मन वान युआन था। वह पहले ही छठे स्तर के एसेंस क्यूई दायरे को तोड़ चुका था, इसलिए अगर वह बाहर भी कूदता तो वह उसे आसानी से कुचल सकता था। कौन सा अनुशासनात्मक हॉल का पहला बुज़ुर्ग? मिहिर तो उसे जानता तक नहीं था। किसने सोचा होगा कि वह उसके प्रति इतनी बड़ी हत्या का इरादा रखेगा और सीधे हत्या करने के लिए हमला करेगा? मिहिर को पता था कि उसका उससे कोई मुकाबला नहीं है और उसने पहले ही मौत का इंतज़ार करने के लिए अपनी आँखें बंद कर ली थीं। मिहिर को अपनी आँखें बंद करके मौत का इंतज़ार करते देख सुयुबाई के मुँह के कोने पर अनायास ही एक क्रूर मुस्कान तैर गई। उन्होंने जो समय चुना वह एकदम सही था। ठीक उसी समय जब हर कोई मिहिर की ताकत से दंग रह गया, उसने पहले ही तुरंत अपना हमला शुरू कर दिया। यह सब इसलिए ताकि अन्य लोगों को प्रतिक्रिया करने का मौका न मिले। अनुशासनात्मक हॉल के पहले बुज़ुर्ग के रूप में सुयुबाई पहले से ही आधे चरण के क्रिस्टल फॉर्मेशन दायरे में थी। क्या मिहिर को पकड़ना आसान नहीं था जो पहले से ही बिना तेल के दीपक की तरह था? खरगोश का शिकार करते समय शेर अपनी पूरी ताकत लगा देगा। सुयुबाई इस तर्क पर बहुत स्पष्ट थी, इसलिए उसने इस प्रहार के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा दी। वह मिहिर से कुछ ही कदम की दूरी पर था। कई लोगों ने अपनी आँखें ऐसे बंद कर ली मानो वे मिहिर का खून हर जगह बिखरता हुआ नहीं देखना चाहते हों।
आखिरकार वह एक उभरती हुई प्रतिभा थी। हर कोई पहले से ही पुष्टि कर सकता है कि जब तक मिहिर को पर्याप्त समय दिया गया, वह देरसबेर head senior apprentice brother Long Tang से आगे निकल जाएगा। अब उस जैसी प्रतिभा का इतनी जल्दी पतन होने वाला था। सुयुबाई बेहद तेज थी और पलक झपकते ही मिहिर के सामने पहुँच गई। लेकिन तभी एक और असामान्यता घटित हुई। मिहिर को अचानक पीछे से तेज आंधी का झोंका महसूस हुआ। जब तक उसने प्रतिक्रिया की, तब तक एक परछाई उसके पीछे से चक्कर लगा चुकी थी। बूम! एक हिंसक टक्कर हुई जो मिहिर और लिन तियानचेंग की लड़ाई से कई गुना अधिक बड़ी थी। अचानक हुए इस बदलाव से मिहिर भी हैरान था, लेकिन यह उसके लिए हैरान होने का समय नहीं था। वह उन दोनों के सबसे करीब था, इसलिए उस पर जो प्रभाव पड़ा वह ज़ाहिर तौर पर सबसे बड़ा था। एक जोरदार विस्फोट हुआ। भले ही उस आंकड़े ने उन्हें अधिकांश हमले का सामना करने में मदद की, फिर भी झटका बहुत शक्तिशाली था। कुछ और करने का समय नहीं था, मिहिर ने तेज़ी से अपना सुरक्षा कवच उठाया। मिहिर सदमे की लहर से उड़ गया और उसने हवा में ही खून का एक और कौर उगल दिया। आधे कदम वाले क्रिस्टल फॉर्मेशन दायरे का पूर्ण शक्ति झटका, यहाँ तक कि अधिकांश हमले को बेअसर करने के बावजूद वर्तमान मिहिर के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था। मिहिर ज़ोर से ज़मीन पर गिर गया और उसके आंतरिक अंग अपनी जगह बदल गए, जिससे वह तड़पने लगा। एक, वह आंकड़ा भी बहुत पीछे गिर गया, बीस से अधिक कदम चलने के बाद ही वह खुद को स्थिर कर सका। ग्रुग, उस आकृति ने मुँह से खून भी उगल दिया। साफ़ था कि उन्हें अंदरूनी चोटें भी आईं। लेकिन सुलुबाई बिना हिले-डुले वहीं खड़ा रहा। कोई देख सकता था कि उसकी ताकत कितनी महान थी। लेकिन वर्तमान में सुलुबाई बहुत गंभीर चेहरे के साथ उस आकृति को देख रही थी। हुयान योंग, क्या आप वास्तव में अपने वरिष्ठ का विरोध करने का साहस करते हैं? क्या आपको लगता है कि मेरा अनुशासन कक्ष सिर्फ़ सजावट के लिए है? सुयुबाई ने गहरी आवाज़ में सवाल किया। अभी अभी मेहर को वह आकृति स्पष्ट रूप से दिखाई दी। यह वास्तव में शिक्षक हुआन था। लेकिन टीचर हुआन ने उसकी मदद क्यों की? इस झटके से देखते हुए हुआन योंग की ताकत संभवतः सुयुबाई की तुलना में एक स्तर कम थी। इस झटके के लिए उन्होंने बहुत बड़ा जोखिम उठाया। मेहर भ्रमित हुए बिना नहीं रह सका। हालाँकि वह अधिक प्रभावित था। हुआन योंग के बिना खुद को साहसपूर्वक आगे बढ़ाने के लिए वह पहले से ही एक लाश होता। हुआन योंग ने बचा हुआ खून अपने मुँह में उगल दिया और उसने ठंडे स्वर में कहा, मेरे वरिष्ठ का विरोध। आखिर वह कौन है जो अपने वरिष्ठ के खिलाफ जा रहा है? कब से अनुशासनात्मक हॉल डीन की मंजूरी के बिना छात्रों को निष्पादित कर सकता है? अनुशासनात्मक हॉल के प्रथम बुज़ुर्ग के रूप में आपने छठे स्तर के एसेंस क्यूई क्षेत्र के छात्र पर घात लगाकर हमला किया। क्या आप अब भी चेहरा चाहते हैं? हम मिहिर ने अकादमी के नियमों का उल्लंघन किया और अपने साथी छात्रों की हत्या कर दी। डीन यहाँ है या नहीं, वह मर चुका है। इसके अलावा, मुझे अभी पता चला है कि मिहिर ने लिन तियानचेंग को मारने से पहले औषधीय उद्यान के प्रभारी छात्र प्रबंधक झांग हेंग को पहले ही मार डाला था। ऐसा क्रूर मानवघाती पागल मरना ही उचित है। सुयुबाई के चेहरे पर कोई बदलाव नहीं आया क्योंकि उसने ठंडे स्वर में जवाब दिया।
जैसा कि अपेक्षित था, जब सुयुबाई के शब्द सामने आए तो बड़ा हंगामा मच गया। लिन तियानचेंग को अकेले मारना अभी भी उतना बुरा नहीं था। लेकिन एक ही दिन में लगातार दो लोगों की हत्या ने कुछ लोगों को अनजाने में यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि मिहिर वास्तव में एक क्रूर आत्मघाती पागल था। बिल्कुल नहीं। क्या अचानक ताकत बढ़ने के बाद मिहिर के दिमाग में कोई खराबी आ गई और वह वहशी और क्रूर इंसान बन गया? मैंने सुना है कि राक्षसी पथ साधना कानूनों के प्रशिक्षण से किसी की ताकत अचानक बढ़ जाती है, लेकिन मार्शल कलाकार अपना दिमाग खो देता है। मुझे मत बताओ कि मिहिर ने वास्तव में गुप्त रूप से कुछ राक्षसी पथ साधना कानूनों का प्रशिक्षण लिया था। बहुत संभावना है। वह एक महीने पहले भी फर्स्ट लेवल एसेंस क्यूई दायरे में था। एक महीना बीत गया और वह पहले से ही छठे स्तर के साथ क्यूई क्षेत्र में है और वह एक आत्मा संघनन क्षेत्र को भी मार सकता है। यह सभी तर्कों के विरुद्ध है। मैंने सुना है कि राक्षसी पथ साधना कानूनों में अविश्वसनीय शक्ति है, जो औसत मार्शल आर्टिस्ट से कहीं अधिक मजबूत है। अगर सच में ऐसा है तो मिहिर सचमुच मरने का हकदार है। सुयुबाई के शब्द बहुत उत्तेजक थे। प्रारंभ में मिहिर के प्रति सहानुभूति रखने वाले अभी भी बहुत से लोग थे। अब पहले से ही ऐसे बहुत से लोग थे जो महसूस करते थे कि मिहिर ने राक्षसी पथ की साधना के नियमों का पालन किया और मरने के योग्य थे। भीड़ की बहस को सुनकर सुयुबाई मन ही मन हंसी। जब तक वह न्याय के पक्ष में खड़ा था, तब तक कोई कुछ नहीं कह सकता था, भले ही आज उसने मिहिर को जबरदस्ती मार डाला हो। क्या तुमने यह सुना? मुझे वर्तमान में संदेह है कि मिहिर ने कुछ राक्षसी पथ साधना कानूनों की खेती की है और मैं मौके पर ही निष्पादन को अंजाम देने जा रहा हूं। क्या किसी और को कोई आपत्ति है? सुयुबाई का स्वरूप विस्मयकारी धार्मिक था। हुआन योंग ने ठंडी हंसी दी और कहा, भले ही मिहिर ने किसी राक्षसी पथ साधना कानून में प्रशिक्षण लिया हो, इसे निर्णय लेने के लिए डीन के लौटने तक इंतजार करना होगा। क्या आप एक तरफा निर्णय लेकर डीन के अधिकार को चुनौती देने की कोशिश कर रहे हैं? हुआन योंग भी कोई मूर्ख नहीं था। बड़ी टोपी को नीचे धकेलने से सुयुबाई को भारी सिरदर्द हुआ। हम आसुरी और अपरंपरागत मार्ग वालों को दंड देने का अधिकार सभी को है। मिहिर पहले भी दो साथी छात्रों की हत्या कर चुका है। क्या यह अभी भी मृत्युदंड के लिए पर्याप्त नहीं है? हुआन योंग किसी को राक्षसी रास्ते से बचाने के आपके क्या इरादे हैं? सुयुबाई के पास गति थी और वह उन्हें बख्शने को तैयार नहीं थी। वह दबाव बनाने के लिए शब्दों का प्रयोग करता रहा। उसके बोलने के अंदाज से मिहिर को पहले से ही राक्षसी रास्ते से आने का निश्चय हो गया था। हुआन योंग स्वाभाविक रूप से इसके झांसे में नहीं आएगा। कोई आसुरी मार्ग वाला, तुम्हें यह कहने का क्या अधिकार है कि मिहिर राक्षसी मार्ग का व्यक्ति है? आपने यह नहीं पूछा कि मिहिर ने लोगों को क्यों मारा और उस पर अंधाधुंध लेबल क्यों चिपका दिए। आप अनुशासनात्मक हॉल के प्रथम बुजुर्ग सचमुच बहुत विस्मयकारी हैं। हम तुम अब भी जिद्दी हो। यदि वह राक्षसी मार्ग का व्यक्ति नहीं है तो आप उसकी अचानक शक्ति में वृद्धि को कैसे समझाएंगे? यदि वह राक्षसी मार्ग का व्यक्ति नहीं है तो आप उसकी युद्ध शक्ति की व्याख्या कैसे कर सकते हैं जो अन्य सभी से सिर झुकाए खड़ी है?
आसुरी मार्ग वालों को दंड देने का अधिकार सभी को है। हुयान योंग, अगर तुम रास्ता नहीं बनाओगे तो मैं तुम्हें पहले नीचे ले जाऊँगा और फिर इस बदमाश को खत्म कर दूँगा। सुयुबाई प्रभावशाली आभा के साथ चिल्लाई। यह मामला जो मूल रूप से बैग में था, हुआन योंग द्वारा खराब कर दिया गया था। सुयुबाई का भी अभी मारने का दिल था। हालाँकि हुआन योंग अकादमी के प्रशिक्षक थे। यदि उसने वास्तव में हमला किया तो वह अनुशासनात्मक हॉल का पहला बुज़ुर्ग होने के बारे में भूल सकता है। इसके अलावा, जबकि यह सच था कि हुआन योंग उसे हरा नहीं सकता था, सुलुबाई भी उसे रोक नहीं सकती थी अगर वह वास्तव में दौड़ना चाहता। लेकिन वह मिहिर के सामने खड़ा था, जिससे सुलुबाई को लगा कि यह बहुत कांटेदार मामला है। उसे आज मिहिर को ज़रूर मारना होगा। इस गुंडे का उत्थान बहुत तेज था। यह सुपरिवार के लिए बिल्कुल एक संभावित खतरा था। यदि मिहिर को आगे बढ़ने के लिए अनियंत्रित छोड़ दिया गया, संभवतः दस साल नहीं, केवल पांच साल, और वह एक और ये हैंग बन जाएगा। सुपरिवार को सिरदर्द देने के लिए बस एक ये हैंग पर्याप्त था और दो ये हैंग। मुझे नीचे ले। अच्छा, जो है सामने रखो। मैं देखना चाहता हूं कि तुम मुझे कैसे नीचे उतारोगे। हुआन योंग ने तीखा ताना मारा। हम, क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुम्हें छूने की हिम्मत नहीं कर सकता? हुआन योंग के व्यवहार को एक मरे हुए सुअर की तरह देखकर, जिसे परवाह नहीं थी कि पानी उबल रहा है या नहीं, सुलुबाई गुस्से में आ गई। हुआन योंग हमेशा जियांग युन्हे का कट्टर अनुयायी रहा था और सुलुबाई के साथ उसके कभी भी अच्छे संबंध नहीं थे। आमतौर पर उन दोनों के बीच पहले से ही मतभेद थे। अब यह बिना कहे और भी अधिक बढ़ जाता है। सुयुबाई की ताकत के साथ शिखर स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे हुआन योंग पर कब्जा करना असंभव था, जब तक कि उसने उसे मार न डाला। हुआन योंग को यकीन था कि सुयुबाई ने साथी छात्रों को मारने की हिम्मत नहीं की। क्या मजाक? आप अनुशासनात्मक हॉल के पहले बुजुर्ग हैं। आप जिसे चाहें छू सकते हैं। तुम मुझे छूने की हिम्मत क्यों नहीं करोगे? लेकिन अगर तुम आज मेहर को मारना चाहते हो तो तुम्हें मेरी लाश के ऊपर से चलना होगा। शक्तिशाली सुलुबाई का सामना करते हुए हुआन योंग ने जरा भी हार नहीं मानी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। वह सबने देखा। हुआन योंग राक्षसी वंश की रक्षा कर रहा है और इसलिए वह मेरी डैन वो अकादमी का दुश्मन भी है। आज मैं राक्षसों को खत्म करने और दांव की रक्षा करने वाली अकादमी का प्रतिनिधित्व करता हूं। मैं इन दोनों गद्दारों को खत्म कर दूंगा। सुयुबाई का गुस्सा इस बात से देखा जा सकता है कि कैसे उन्होंने लगातार तीन अच्छे कहे। अपनी बात खत्म करने के बाद सुयुबाई ने अपनी आभा पूरी तरह से छोड़ दी, जिससे सभी लोग तब तक कुचले गए जब तक कि वे सांस नहीं ले सके। जैसे ही सुलुबाई हमला करने वाली थी, एक सुंदर छाया भीड़ से निकली और हुआन योंग के पास खड़ी हो गई। अगर एल्डर सु कोई कदम उठाने पर अड़ा है तो रुओकिंग को भी राक्षसी रास्ते से आने वाला व्यक्ति समझो और मुझे मार डालो। फेंग रुओकिंग ने ये शब्द लापरवाही से कहे, लेकिन वजन काफी भारी था। अन्य लोग फेंग रुओकिंग की पहचान नहीं जानते होंगे, लेकिन सुलुबाई फेंग रुओकिंग की पहचान से कैसे अनजान हो सकती हैं?
भले ही सुलुबाई को डैन वू अकादमी में उच्च दर्जा प्राप्त था, लेकिन वह फेंग रुओकिंग के एक बाल को भी छूने की हिम्मत नहीं कर सकता था। इंपीरियल परिवार का नानफेंग कबीला हमेशा कम महत्वपूर्ण रहा था, लेकिन गहरी पृष्ठभूमि वाले परिवार जानते थे कि नानफेंग परिवार कबीला किन राज्य में नंबर एक महान परिवार था और शीर्ष में से एक नहीं था। सुयुबाई और हुआन योंग सहित फेंग रुओकिंग की उपस्थिति से हर कोई आश्चर्यचकित था। उनमें से कई लोग गुप्त रूप से फैली कुछ अफवाहों को याद करने से खुद को नहीं रोक सके। अब ऐसा लग रहा है कि ये निराधार अफवाहें नहीं थीं। इस दौरान छात्रों ने मिहिर को जो लुक दिया वह अजीब हो गया। तो यह मिहिर जो करने में सक्षम था वह न तो मार्शल दांव में और न ही अल्केमी दांव में, बल्कि लड़कियों का पीछा करने में सक्षम था। फेंग परिवार की चाची और भतीजी हमेशा अकादमी में उच्च देवियाँ थीं। पीछा करने वाले बहुत थे, लेकिन किसी ने भी ईमानदारी से उनका पीछा करने में सफल होने की उम्मीद नहीं की थी। लेकिन मिहिर ने यह कर दिखाया। इस समय डिसिप्लिनरी हॉल के फर्स्ट एल्डर का विरोध करने के लिए खड़े होकर वे विश्वास नहीं करेंगे कि फेंग रुओकिंग और मिहिर के बीच शून्य संबंध थे, भले ही उन्हें पीट पीट कर मार डाला गया हो। निसंदेह और भी अधिक लोगों को लगा कि उनकी देवी को अपवित्र किया गया है, और वे चाहते थे कि वे वहां जाएं और अपना अपमान दिखाने के लिए मिहिर को दो जोरदार थप्पड़ मारें। बात बस इतनी थी कि अगर उन्होंने अभी ऐसा किया तो थप्पड़ मारने की उनकी बारी कभी नहीं आएगी। फेंग रुओकिंग ने मिहिर की ओर देखा जो जमीन पर पड़ा था और हिलने में असमर्थ था। वह जल्दी से उसकी मदद करने के लिए दौड़ी। किसी सुंदरता के आलिंगन में होना स्वाभाविक रूप से प्रसन्न होने के लिए खुश होने वाली बात थी, लेकिन मिहिर तो इस समय अधमरा था। उसके मन में इस प्रकार के सुंदर विचार कैसे आए होंगे? सिवाय इसके कि फेंग रुओकिंग के शरीर से निकलने वाली हल्की खुशबू को सूंघने से मिहिर ने खुद को संभाल लिया। दूसरी ओर फेंग रुओकिंग ने भौहें सिकोड़कर पूछा, क्या आप ठीक हैं? मिहिर फूट फूट कर हंसा और कमजोर होकर बोला, क्या मैं तुम्हें ठीक लगता हूं? आराम करो, मैं नहीं मरूंगा। बात सिर्फ इतनी है कि मैं अभी हिल नहीं सकता। लुएर वह फेंग रुओकिंग ने एक बार फिर अपनी भौहें बुन लीं। आप पहले से ही ऐसे हैं और आप अभी भी अपनी छोटी नौकरानी के बारे में चिंतित हैं। वह कैसी है? मिहिर ने फेंग रुओकिंग की फटकार को नजरअंदाज कर दिया और पूछना जारी रखा। फेंग रुओक्विंग ने आह भरी। आपने उसकी ठंडी क्यूई को दबाने में मदद की, वह फिलहाल ठीक है। मुझे पता था कि तुम परेशानी खड़ी करने वाले हो, इसलिए मैंने उसे जीरो तक पहुंचा दिया और मैं यहां अकेला आ गया। फेंग रुओकिंग को यह कहते हुए सुनकर मिहिर ने आखिरकार राहत की सांस ली। बहुत धन्यवाद। मैं निश्चित रूप से भविष्य में आपको गहराई से धन्यवाद दूंगा। फेंग रुओकिंग स्वाभाविक रूप से अन्य लोगों के धन्यवाद को दिल से नहीं लेगी, क्योंकि उसके पास किसी चीज की कमी नहीं थी। लेकिन मिहिर अलग थे। केवल इस तथ्य से कि वह फोर्थ लेवल एसेंस क्यूई क्षेत्र में ट्रांसेंडेंट ग्रेड टियर दो औषधीय गोलियों को परिष्कृत कर सकता है, ने उसके धन्यवाद को अमूल्य बना दिया। मैंने तुमसे कहा था कि गड़बड़ मत करो और तुमने मेरी बात ही नहीं सुनी। एक सज्जन व्यक्ति को अपना बदला लेने के लिए दस साल देर नहीं होती। जल्दी क्या है?
अब आपने अपना जीवन लगभग खत्म कर दिया है। क्या आप संतुष्ट हैं? फेंग रोकविन ने धन्यवाद के बारे में उल्लेख नहीं किया बल्कि बड़बड़ाया। हालाँकि ये शब्द बड़बड़ाने जैसे नहीं, बल्कि एक छोटी सी पत्नी की चिंता जैसे लग रहे थे। आह! हाँ हाँ हाँ। दस साल देर नहीं हो गई। मैं एक सेकंड भी इंतजार नहीं कर सकता। अगर मुझे उनके जैसे छोटे किरदार के लिए दस साल तक इंतजार करना पड़ा तो मुझे अन्य लोगों के बारे में क्या करना चाहिए? ऐसा लग रहा था जैसे मिहिर ने किसी बात से उत्तेजित होकर ऐसा कहा हो। फेंग रोकिंग मिहिर के शब्दों के पीछे का अर्थ समझ नहीं सके। लेकिन इस वक्त मिहिर की नजरें बहुत उलझी हुई थीं। यह एक बूढ़े आदमी की तरह था जिसने जीवन के कई उतार चढ़ावों का अनुभव किया था, न कि पंद्रह साल के युवा की तरह। वह किस दौर से गुजरा? उसकी आँखें इतनी उजाड़ और निराशाजनक कैसे हो सकती हैं? फेंग रोकविन को अनायास ही इसके बारे में आश्चर्य होने लगा। लेकिन मेहर पहले ठीक हो गए और उन्होंने कहा, मेरे पास रिकवरी मेडिसिनल गोलियाँ हैं। मैं अभी हिल नहीं सकता, क्या आप उन्हें उठाने में मेरी मदद कर सकते हैं? नहीं। फेंग रोकिंग सहज रूप से अस्वीकार करना चाहती थी, लेकिन मिहिर की वर्तमान स्थिति के बारे में सोचकर वह झिझक रही थी। कब से फेंग रोकिंग ने अपने अनमोल शरीर से किसी पुरुष के शरीर को छुआ है? भले ही बीच में कपड़े हों, कोई उपाय नहीं। सांस रहने भी दो, मैं खुद कर लूँगा। एस एस एस। जब वह बात कर रहा था, मिहिर ने उसकी छाती को छूने के लिए हाथ बढ़ाया और जैसे ही उसने संपर्क किया, वह दर्द से कराह उठा। फेंग रोकविंग ने जल्दी से कहा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं इसे करूंगा। फिर सभी की स्तब्ध निगाहों के बीच फेंग रुओकिंग के सुंदर और पतले हाथ मिहिर के कपड़ों के अंदर फिसल गए। आह, मेरी देवी, क्यों? क्या आप लोगों को मरना चाहते हैं? मत करो शिक्षक फेंग, जल्दी से उस आदमी को जाने दो, मैं कर देता हूं। हर कोई अपने दिल में चिल्ला रहा था, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। फेंग रोकिंग ने औषधीय गोलियों की एक बोतल निकालने से पहले कुछ देर तक इधर उधर खोजबीन की। उसका चेहरा इस समय चमकदार चुकंदर जैसा लाल था जैसे वह शराब के नशे में हो। क्या यह है? फेंग रोकविन ने लाल चेहरे के साथ पूछा। इतना ही। बोतल में अभी भी पांच औषधीय गोलियां हैं, हल्का पीला वाला ले लो और मुझे दे दो, मिहिर ने निर्देश दिया। फेंग रोकिंग द्वारा सभी गोलियां बाहर डालने के बाद अंदर केवल एक पीली पीली औषधीय गोली थी। फिर उसने गोली ले ली और मिहिर को खिला दी। औषधीय गोली खाने के बाद मिहिर का चेहरा जो कागज की तरह पीला पड़ गया था, धीरे धीरे गुलाबी हो गया। ठीक है, मेरी मदद करें, मैं औषधीय प्रभावों को परिष्कृत करना चाहता हूं। आप पहले से ही इतनी तेजी से आगे बढ़ सकते हैं? हालांकि फेंग रोकिंग को पता था कि मिहिर को सामान्य ज्ञान से नहीं आंका जा सकता, फिर भी वह बहुत हैरान थी। उसने पहले कभी ऐसी औषधीय गोली नहीं देखी थी जिसका इतना तत्काल प्रभाव हो। मिहिर ने परिश्रमपूर्वक सिर हिलाया और औषधीय प्रभाव को परिष्कृत करना शुरू कर दिया। मिहिर की चोटों को तेजी से ठीक होते देखने के बाद ही फेंग रोकिंग को आराम महसूस हुआ। वह खड़ी हुई और सुलुबाई से कहा, एल्डर सु, अनुशासनात्मक हॉल न्याय शब्द पर सबसे अधिक जोर देता है, लेकिन आज की कार्रवाइयों ने न्याय को विफल कर दिया है और जनता के दिलों को विफल कर दिया है।
सुयुबाई मूल रूप से फेंग रुओकिंग को मिहिर के साथ इस तरह अंतरंगता से बात करते हुए देखकर बहुत नाराज़ थी जैसे आसपास कोई नहीं था। लेकिन वह फेंग रुओकिंग की पहचान से बेहद भयभीत था, यही वजह थी कि उसने कोई कदम नहीं उठाया। अब जब फेंग रोकिंग उसे सार्वजनिक रूप से डांट रहे थे तो सुयुबाई स्वाभाविक रूप से अब मूक रहने का नाटक नहीं कर सकती थी। फकफक करना। यह बूढ़ा आदमी राक्षसों का नाश कर रहा है और दांव की रक्षा कर रहा है। मैंने न्याय कैसे विफल किया? शिक्षक फेंग को इस शैतान ने केवल क्षण भर के लिए धोखा दिया है, इसलिए आप खुलेआम उसका बचाव कर रहे हैं। आप अभी तक पीछे क्यों नहीं हटे? अन्यथा, अगर मैं बाद में गलती से शिक्षक फेंग को घायल कर दूँ तो मुझे दोष मत देना, सुयुबाई ने गुर्राते हुए कहा। ऐसा इसलिए भी था क्योंकि सुयुबाई फेंग रुओकिंग की स्थिति के बारे में घबराहट से भरी हुई थी कि उनके शब्द सावधानी से भरे हुए थे। अगर कोई और वही करता जो फेंग रुओकिंग ने अभी किया तो वह निश्चित रूप से पहले ही हिंसक हो गया होता। हालाँकि फेंग रुओकिंग को इस बारे में कोई संदेह नहीं था। मैं इस मामले की घटनाओं के अनुक्रम के बारे में सब कुछ जानता हूँ। हालाँकि मेहर का काम करने का तरीका उचित नहीं था, लेकिन वास्तव में इस पूरे मामले का एक कारण था। क्या एल्डर सु के स्वार्थी इरादे हैं जो उसे अंधाधुंध बेरहमी से खत्म करना चाहते हैं? फेंग रोकिंग के शब्दों ने सभी की भूख को बढ़ा दिया। कई साल हो गए थे जब किसी ने अकादमी में सार्वजनिक रूप से लोगों को मारने की हिम्मत की थी। आखिर लिन तियानचेंग और झांग हेंग ने ऐसा क्या किया कि मिहिर को यह कदम उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा? क्या मज़ाक? मिहिर ने अकादमी के नियमों का उल्लंघन किया और लगातार दो लोगों की हत्या कर दी। इस बूढ़े व्यक्ति को संदेह है कि वह राक्षसी पथ का कोई व्यक्ति है और उसे मारने के लिए आगे बढ़ा। कौन से स्वार्थी उद्देश्य हैं? सुयुबाई के स्वाभाविक रूप से स्वार्थी उद्देश्य थे, लेकिन वह लगातार जिद्दी बना हुआ था। हालाँकि फेंग रोकिंग ने अपनी अभिव्यक्ति बदले बिना लापरवाही से जारी रखी। कुछ चीज़ें तब अर्थहीन हो जाती हैं जब उन्हें इतने सारे लोगों के सामने उजागर किया जाता है। जब फेंग रोकिंग के शब्द सामने आए तो सुलुबाई चौंक गई। उनका हमेशा से मानना था कि फेंग रुओकिंग एक कीमिया मूर्ख थे और उन्हें अन्य चीज़ों की परवाह नहीं थी। किसने सोचा होगा कि उसका दिल एक चमकदार दर्पण की तरह साफ़ था। यह लड़की वास्तव में अपने विचारों को समझने में इतनी चतुर थी। सतह पर फ्रेगरेंट मेडिसिन पवेलियन और ड्रंकन स्टार मैनर असंगत थे। लेकिन वास्तव में यह अभी भी सुपरिवार था जो अंधेरे में ये परिवार के साथ मारपीट कर रहा था। मिहिर के उदय से सुलुबाई को एक बड़े खतरे का एहसास हुआ। इसलिए उसने सीधे मारने के लिए वार किया। मामलों से जुड़े लोगों को ये बातें अजीब नहीं लगीं, लेकिन राज्य से बाहर के लोगों के लिए इन चीज़ों को एक साथ जोड़ना बहुत कठिन था। क्या ऐसा हो सकता है कि नानफे परिवार ने लंबे समय से सुपरिवार के प्रति सावधानी बरती हो? यह कोई शुभ शगुन नहीं था। चाहे उसके पास कोई भी कारण हो, नियम तो नियम है। उल्लंघन कैसे बर्दाश्त किया जा सकता है, सुयुबाई कोई भी कारण सुनना नहीं चाहती थी। नियमों के अनुसार मेहर को लोगों की हत्या के बाद अस्थायी रूप से हिरासत में लेना चाहिए था और अंतिम निर्णय लेने के लिए डीन और एल्डर्स काउंसिल पर छोड़ दिया जाना चाहिए था। क्या एल्डर्स सीधे तौर पर लोगों की हत्या करके नियम नहीं तोड़ रहा है?
मुझे आश्चर्य है कि अकादमी के नियमों के अनुसार इसके लिए क्या सजा है, फेंग रोकविंग ने जरा भी हार नहीं मानी। Then वो अकादमी के नियम केवल छात्रों के लिए नहीं थे। डीन और एल्डर्स को इसी तरह कई प्रतिबंधों का सामना करना पड़ा। अकादमी के नियमों के अनुसार अनुशासनात्मक हॉल के प्रथम बुजुर्ग के रूप में प्राधिकरण के बिना लोगों को मारना प्रथम बुजुर्ग के पद को छीनना था। बेशक डैन वो अकादमी में डीन का अस्तित्व सर्वोपरि था। सुयुबाई हताश थी। यह छोटी सी लड़की हर तरह से उसका विरोध करती रही और अब वह वास्तव में उल्टा चेकमेट हो गया था। ऐसा लग रहा था कि अब मिहिर को मारना नामुमकिन था। लेकिन उसके विचार घूमने लगे और वह एक और योजना लेकर आया। हम चूंकि आप कहते हैं कि मैं नियमों के अनुसार कार्य नहीं कर रहा हूं तो ठीक है, मैं अभी नियमों के आधार पर काम करूंगा। पुरुषों, मिहिर को पहाड़ के पीछे असेंबली हॉल तक ले जाओ। दोनों डिप्टी डीन और सभी बुजुर्गों को संयुक्त सुनवाई के लिए असेंबली हॉल में आने के लिए सूचित करें। सुलुबाई ने अचानक अपनी धुन बदल दी। फेंग रोकिंग ने भौहें चढ़ा दी और मन ही मन सोचा कि इस सुलुबाई से निपटना वाकई मुश्किल है। ऐसा लग रहा है जैसे उसने आज मिहिर को मौत की सजा देने की ठान ली थी। वह सुयुबाई के अनुरोध को अस्वीकार नहीं कर सकी, अन्यथा यह वास्तव में एक राक्षसी वंश का बचाव बन जाएगा। अकादमी के नियमों के अनुसार जब डीन आसपास नहीं था तो एल्डर्स काउंसिल महत्वपूर्ण मामलों पर संयुक्त रूप से निर्णय ले सकती थी। लेकिन वास्तव में भले ही जियांग यून्हे अकादमी में थे, ज्यादातर समय एल्डर्स काउंसिल ही अकादमी के मामलों पर निर्णय लेती थी। जियांग यून्हे ने शायद ही कभी अपना चेहरा सबके सामने दिखाया हो। सुयुबाई के आदेश के तहत अनुशासनात्मक हॉल के दो छात्र मिहिर को हिरासत में लेना चाहते थे और पहाड़ के पीछे असेंबली हॉल की ओर चल पड़े। मिहिर की आंखें अचानक खुल गईं और उसने ठंडे स्वर में कहा, मेरे पास चलने के लिए अपने पैर हैं, भाड़ में जाओ। दो अनुशासनात्मक हॉल के छात्रों की संख्या लिन तियानचेंग से भी कम थी। हालांकि वे जानते थे कि वह अपनी उड़ान के अंत में पहले से ही एक तीर था, फिर भी मिहिर के प्रकोप को देखकर वे डर के मारे अपने रास्ते पर ही रुक गए। उसके इतना कहने के बाद मिहिर उठ खड़ा हुआ। उसकी गतिशीलता में पहले से ही कोई समस्या नहीं थी। इस दृश्य ने एक बार फिर सभी को हतप्रभ कर दिया। किस प्रकार की पुनर्प्राप्ति दवा का इतना तत्काल प्रभाव हो सकता है? मिहिर सचमुच बहुत भाग्यशाली था कि उसने इन अनसुनी गोलियों को लिया और उन्हें कैंडी की तरह खाया। वह महज एक कॉकरोच की तरह था जो मरता नहीं था। बेशक वे इस बात से अनजान थे कि मिहिर कभी कीमिया सम्राट थे। यदि कोई कीमिया सम्राट कैंडी जैसी उत्कृष्ट श्रेणी की गोलियां नहीं खा सकता है तो मिहिर यह कीमिया सम्राट वास्तव में नाम के लायक नहीं होगा। अपमान, तुम अभी पापी हो। तुम्हें अपने आप चलने की अनुमति किसने दी? जब सुलुबाई ने देखा कि मिहिर अभी भी इतना अहंकारी होने का साहस कर रहा है तो वह क्रोधित हो गई। मिहिर ने सुलुबाई की ओर उदासीनता से देखा। मैं इसे याद रखूंगा, तुम बूढ़े पार। मैं मिहिर आज की नाराजगी का बदला भविष्य में सौ गुना चुकाऊंगा। मैं एक वर्ष के अंदर अवश्य ही तुम्हारा सिर ले लूंगा। जब ये शब्द निकले तो भीड़ स्तब्ध रह गई। एक साल आधे चरण वाले crystal formation realm power house का प्रमुख लें। यह पूरी तरह से एक कल्पना थी। इस मिहिर की ऐसी हत्या करने की नियत है।
उसने वास्तव में कुछ राक्षसी पथ की साधना के नियम नहीं बनाए हैं, ठीक है। बकवास। क्या आपने शिक्षक फेंग को नहीं सुना? इसमें निश्चित रूप से जितना दिखता है, उससे कहीं अधिक है। परिदृश्य बदलें, अगर कोई आपको एक हथेली से लगभग थप्पड़ मार दे तो क्या आपकी हत्या का इरादा बड़ा होगा या नहीं? उह, यह सच है। लेकिन मैं इस तरह की बकवास उगलने की हिम्मत नहीं कर सकता। एक साल के भीतर एल्डर सु का सिर ले लेना। यह कैसे संभव है? हाँ एसेंस क्यूई क्षेत्र को पार करना आसान है, लेकिन स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र में आगे बढ़ना कठिन है। हर बार जब आप एसेंस क्यूई क्षेत्र की तुलना में आत्मा संघनन क्षेत्र में एक छोटे क्षेत्र को आगे बढ़ाते हैं तो आपको दस गुना प्रयास खर्च करना पड़ता है। फिर भी आपको सफलता के लिए अभी भी भाग्यशाली अवसरों पर निर्भर रहना होगा। वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई लॉन को आत्मा संक्षेपण क्षेत्र में कदम रखे हुए दो साल हो चुके हैं, है ना? वह आज तक तीसरे स्तर के आत्मा संघनन क्षेत्र में अटका हुआ है। मेहर एक प्रतिभाशाली व्यक्ति हो सकता है, लेकिन मुझे विश्वास नहीं है कि उसके पास एक साल के भीतर एल्डर सु को मारने की ताकत होगी, भले ही आप मुझे पीट पीट कर मार डालें। आखिरकार वह केवल छठे स्तर के एसेंस क्यूई क्षेत्र में है। हालाँकि मैं भी इस पर विश्वास नहीं करता, फिर भी ऐसा लगता है कि मिहिर ने फर्स्ट लेवल एसेंस क्यूई दायरे से छठे लेवल एसेंस क्यूई दायरे तक जाने में केवल एक महीना बिताया है। वह स्वाभाविक रूप से सभी ने मिहिर के गौरवपूर्ण शब्दों को मजाक की तरह लिया। आत्मा संघनन क्षेत्र में आगे बढ़ना बहुत कठिन था। एक छोटे से क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक सार ऊर्जा की मात्रा बेहद भयावह थी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मिहिर कितना प्रतिभाशाली था, एक वर्ष के भीतर चरम स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र को तोड़ना असंभव था। इसके अलावा स्पिरिट कंडेंसेशन क्षेत्र में लड़ाई के लिए रैंक कूदना और भी अधिक चुनौतीपूर्ण हो जाएगा। भले ही मिहिर प्रतिभाशाली था, उसे सुयुबाई को हराने के लिए कम से कम नौवें स्तर के स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे में होना था, है ना? क्या उसने सुयुबाई की एक हथेली के बाद चरम स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम हुआन योंग को खून की उल्टी करते नहीं देखा? दूसरे शब्दों में, आत्मा संघनन क्षेत्र और सार क्यूई क्षेत्र दो पूरी तरह से अलग स्तर थे। यहाँ तक कि सुयुबाई भी स्तब्ध रह गया और वह तुरंत भड़क उठा। वह इस बात से नाराज था कि मिहिर ने कहा था कि वह उसका सिर काट लेगा, बल्कि इसलिए नाराज था क्योंकि उसे ओल्ड फाट कहकर डांटा गया था। सुयुबाई को अकादमी में अत्यधिक उच्च दर्जा प्राप्त था और उसके पास वास्तविक शक्ति थी। उनसे मिलने पर कौन बेअदबी करेगा? कब से उसकी नाक में दम कर दिया गया था और उसे पुराना पात कहकर डांटा गया था। हरामी, तुमने मुझे डांटने की हिम्मत की। अपने गुस्से में सुयुबाई हमला करना चाहता था, लेकिन ठीक इसी वक्त मिहिर ने कुछ ऐसा किया कि सबकी निगाहें उस पर टिक गईं। एक गोता लगाकर वह फेंग रुओकिंग के पीछे भाग गया और मासूमियत से चिल्लाया, शिक्षक फेंग, यह बूढ़ा गोज मुझे मारना चाहता है। एक क्षण पहले मिहिर अभी भी विस्मयकारी धार्मिक गर्व का अनुभव कर रहा था और लोगों का सिर उठाने के लिए बांग दे रहा था। फिर भी अभी वह एक महिला के पीछे छिपा हुआ था। हद दर्जे की बेशर्मी। लेकिन यह कदम सचमुच उपयोगी था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सुयुबाई के क्रोध की ज्वाला कितनी विक्षिप्त थी, उसने फेंग रुओकिंग पर हमला करने की हिम्मत नहीं की। मिहिर ने इस बिंदु को बहुत पहले ही देख लिया था। इससे उनमें फेंग रुओकिंग की पहचान के बारे में भी उत्सुकता पैदा हुई। वह निश्चित रूप से एक साधारण प्रशिक्षक जितनी सरल नहीं थी। हालाँकि मिहिर ने अपनी यादों को खंगाला और वह किन राज्य में फेंग उपनाम वाले किसी भी महान परिवार के बारे में नहीं सोच सका। शिक्षक फेंग, मैं अकेले असेंबली हॉल में जाना चाहता हूँ।
कोई समस्या है क्या? मिहिर ने सीधे चेहरे से कहा। फेंग रोकविंग ने आह भरी और हल्के से सिर हिलाया। भले ही फेंग रोकिंग अत्यंत सुंदर थी, वह अपनी हड्डियों में शाही परिवार के अहंकार के साथ पैदा हुई थी। उसे पता नहीं क्यों, लेकिन वह अपने सामने इस युवक को मना नहीं कर सकी। बार बार मार खाने के बाद सुयुबाई अब सबके सामने हारना नहीं चाहती थी। उसने ठंडी सांस भरी और घूमकर चला गया। उनका मानना था कि वे असेंबली हॉल में न जाने का साहस नहीं कर पाएंगे। सुयुबाई के चले जाने के बाद मिहिर ने हुआन योंग को एक गहरा धनुष दिया। शिक्षक हुआन की जीवन बचाने वाली कृपा के लिए बहुत धन्यवाद। हुआन योंग ने उपेक्षापूर्वक हाथ हिलाया और लापरवाही से कहा, मुझे धन्यवाद देने की कोई जरूरत नहीं है। यदि आप किसी को धन्यवाद देना चाहते हैं तो डीन को धन्यवाद दें। डीन के जाने से पहले उन्होंने मुझे विशेष रूप से निर्देश दिया कि मैं तुम्हें कुछ भी न होने दूं और तुम्हारी अच्छी देखभाल करूं। मिहिर इस डीन से चकित और पूरी तरह चकित था, जिससे वह पहले कभी नहीं मिला था। दरअसल सच पूछिए तो आपने खुद को बचा लिया, फेंग रुओकिंग ने अचानक अपना मुंह खोला। ओह, ऐसा कैसे? मैंने डीन को अल्केमिस्ट टेस्ट के दौरान आपके प्रदर्शन के बारे में सब कुछ बताया। डीन के दिल में एक प्रतिभा की सराहना जगी और इसीलिए उन्होंने आपकी रक्षा के लिए शिक्षक हुआन के आने की व्यवस्था की, फेंग रोकिंग ने समझाया। मिहिर को अब जाकर एहसास हुआ, लेकिन उन्होंने फेंग रोकविंग द्वारा कही गई बात से अलग होने की विनती की। सेविंग का मतलब बचत करना है। मिहिर का यह उपकार बहुत बड़ा था। मिहिर कृतघ्न नहीं था। इस उपकार का बदला स्वाभाविक रूप से चुकाना पड़ा। शिक्षक हुआन मिहिर के आत्मा संघनन क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद आज की कृपा निश्चित रूप से वापस आ जाएगी। मिहिर ने हुआन योंग को एक वादा दिया जो अनिश्चित भविष्य जैसा लग रहा था, लेकिन हुआन योंग स्वाभाविक रूप से इसमें ईमानदारी को महसूस कर सकता था। बात सिर्फ इतनी थी कि वह अब तक इस बात से अनजान था कि मिहिर का यह वादा कितना भारी है। जियांग युन्हे ने उसे केवल जाने से पहले मिहिर की अच्छी तरह से रक्षा करने का निर्देश दिया। वह न जाने किस कारण से सोचा और सोचा कि जियांग युन्हे का हृदय परिवर्तन हो गया है। यह आवश्यक नहीं है। मैं यह किसी पुनर्भुगतान के लिए नहीं कर रहा हूं। आज का दौर अभी खत्म नहीं माना जा रहा। ऐसा लगता है कि सुयुबाई अब भी तुम्हें मरना चाहती है। हुआन योंग ने सोचा कि मिहिर केवल कृतज्ञता के शब्द व्यक्त कर रहा था और उसने इसे दिल पर नहीं लिया। फेंग रोकिंग ने बेहोश होकर कुछ अनुमान लगाया, लेकिन अनजाने में उसकी आंखें चमक उठीं। लेकिन उन्होंने इसे उजागर नहीं किया। वह अनजाने में यह देखने लगी कि स्पिरिट कंडेंसेशन दायरे को तोड़ने के बाद मिहिर की कीमिया कौशल किस स्तर तक पहुंच जाएगी। मिहिर, मैंने अभी देखा कि सुयुबाई कैसी दिखती थी। उन्हें एल्डर्स काउंसिल में इस मामले को आसानी से निपटाने का भरोसा है। बेहतर होगा कि आप सतर्क रहें। एक बार जब एल्डर्स काउंसिल आपको तत्काल फांसी की सजा सुना देती है तो हम भी इसके खिलाफ नहीं जा सकते, फेंग रोकिंग ने भौहें चढ़ाते हुए कहा। एल्डर्स काउंसिल इतनी शक्तिशाली है? क्या आपने यह नहीं कहा कि कोई अपवाद था, शिक्षक फेंग? वह व्यक्ति अपनी जान बचाकर कैसे भाग गया? आप मो यूंटियन के बारे में बात कर रहे हैं, है ना? हालांकि वह सजा से बच गया, लेकिन उसकी मौत भी लगभग निश्चित थी। हुआन योंग ने टोका। ओह, क्या शिक्षक हुआन मुझे प्रबुद्ध कर सकते हैं?
हालाँकि हुआन योंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, आप मो यूंटियन के रास्ते पर नहीं चल सकते। छोड़ देना। अभी एकमात्र तरीका एल्डर्स काउंसिल में समय की देरी करना और डीन के लौटने का इंतजार करना है। हुआन योंग जितना अधिक नहीं कहता था, मिहिर उतना ही अधिक उत्सुक होता जाता था। चूँकि हुआन योंग नहीं कहेगा, वह फेंग रुओकिंग से भी पूछ सकता है। क्या इसके पीछे कुछ था? फेंग रुओकिंग एक सेकंड के लिए झिझकी, लेकिन फिर भी उसने उत्तर दिया। उस समय मो यूंटियन अकादमी के martial roll of honour fourth level spirit condensation realm में नंबर एक थे। जब उन्हें भर्ती कराया गया तो उनके करीबी दोस्त उनके साथ कदमताल नहीं कर पा रहे थे। उस समय वह केवल ब्लैक रैंक छात्र थे। लेकिन तब जनरल अफेयर्स विभाग के एक छात्र प्रबंधक को उनके रिश्ते के बारे में पता नहीं था और उसने मो यूंटियन के करीबी दोस्त के लिए अंतिम परेशानियाँ खड़ी कर दी। आखिरकार उस आदमी ने उसे अपंग बना दिया। अपने गुस्से में मो यूंटियन ने उस छात्र प्रबंधक की हत्या कर दी। यह सुनकर मिहिर ने ठंडी हँसी उड़ाई। ऐसा लगता है कि जनरल अफेयर्स विभाग वास्तव में एक ऐसी जगह है जहाँ प्रतिभाएँ इकट्ठा होती हैं और उनका गुण विरासत में मिला है। फेंग रोकविन ने गहरी सांस लेते हुए समझाना जारी रखा, डैन वो अकादमी में बहुत सारे लोग हैं। छात्रों को प्रबंधकों के रूप में उपयोग करना भी कुछ ऐसा है जिसकी मदद नहीं की जा सकती। प्रशिक्षकों को न केवल कक्षाओं को पढ़ाना है, बल्कि हमें खेती भी करनी है। यदि हम बहुत सारी विविध चीजों से परेशान हैं तो हमारी खेती में देरी होना तय है। इसलिए सामान्य मामले हमेशा एक ऐसी जगह रहे हैं जहाँ प्राधिकार सबसे बड़ा था। इसलिए इन अभिमानी छात्रों का प्रजनन स्वाभाविक भी था। मिहिर ने अपनी समझ दिखाने के लिए सिर हिलाया। प्रशिक्षक भी मार्शल कलाकार थे और उन्होंने मार्शल पथ का अनुसरण किया। वे स्पष्ट रूप से इन सांसारिक मामलों से विचलित होने को तैयार नहीं थे। केवल अपर्याप्त प्रतिभा वाले छात्रों को बाकी काम करने देने से ही सच्ची प्रतिभाओं को विकसित होने का समय मिल सकता है। यह एक स्वीकार्य तरीका था। तब क्या हुआ? तब मो युंटियन ने अकादमी द्वारा उनसे निपटने के लिए इंतजार नहीं किया। अकेले वह पहाड़ के पीछे नाइन हेवंस पीक तक चला गया और नाइन हेवंस रोड पर कदम रखा, जो लगभग एक निश्चित मृत्यु है। लेकिन वह इससे गुजर गया। हालाँकि नाइन हेवंस रोड बिल्कुल भी ऐसी चीज नहीं है जिसके माध्यम से आप करंट चार्ज कर सकें। हुआन योंग ने पीछा किया। इसका मतलब यह है कि एक बार जब मैं इस नाइन हेवंस रोड से गुजरूँगा तो एल्डर्स काउंसिल मेरे साथ कुछ नहीं कर सकती। मिहिर ने हुआन योंग की बातों को नजरअंदाज कर दिया और एक प्रश्न के साथ उत्तर दिया। सैद्धांतिक रूप से हाँ, लेकिन आपको यह जानना होगा कि जब मो युंटियन ने इसे नाइन हेवंस रोड से गुजारा तो वह पहले से ही चौथे स्तर के आत्मा संघनन क्षेत्र में था। Then वो अकादमी की स्थापना के बाद से कुल दो सौ सैंतीस लोगों ने नाइन हेवंस रोड का प्रयास किया है। उनमें से एक सौ चौरानवे स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम के छात्र और तैंतालीस एसेंस क्यूई रियलम के छात्र थे, लेकिन केवल पांच लोग ही इसमें सफल हो पाए। इन दस वर्षों में केवल मो युंटियन ने ही इसे बनाया। जो छात्र इसमें असफल रहे वे या तो सीधे नाइन हेवेंस रोड पर मर गए या अपना दिमाग खो बैठे और तब से पूरी तरह से पागल हो गए। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि एसेंस क्यूई दायरे के तैंतालीस छात्रों में से कोई भी जीवित नहीं बचा। नाइन हेवंस रोड के बारे में बात करते हुए हुआन योंग भी उछल पड़ा। नाइन हेवंस रोड पर क्या है? हुआन योंग के शब्दों से ऐसा लग रहा था कि मिहिर का मन नहीं बदला है। कोई नहीं जानता कि नाइन हेवंस रोड्स पर क्या है।
ऐसा इसलिए है क्योंकि नाइन हेवंस रोड में प्रवेश करने से पहले छात्रों को नाइन हेवंस रोड पर मिलने वाली किसी भी जानकारी को कभी भी उजागर नहीं करने के लिए स्वर्गीय दाव शपथ लेनी होगी, हुआन योंग ने समझाया। ऐसे ही हो। आकर्षक। शिक्षक हुआन अभी उस पुराने गोज का उपनाम सु है। क्या वह सु परिवार से कोई है? मेहर ने अचानक पूछा। यह सही है। सुयुबाई सु परिवार के पारिवारिक नेता सुयुलिन का दूसरा भाई है। तो मामला यही है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि उसका मेरे प्रति इतना गहरा हत्या का इरादा था। चूँकि यही मामला है तो मैं जाऊँगा और इस नाइन हेवेंस रोड को आजमाऊँगा। मेहर की बात सुनकर हुआन योंग स्तब्ध रह गया। क्या उसने बातचीत में बिताया लंबा समय बर्बाद हो गया? हुआन योंग के हावभाव देखकर मिहिर मुस्कुराया और बोला, बस इसके बारे में सोचो, टीचर हुआन। सुयुबाई मुझे मरवाना चाहती है। उसके पास निश्चित रूप से एल्डर्स काउंसिल से मुझ पर मृत्युदंड लगवाने का एक तरीका है। चूँकि मामला यही है तो मुझे अपनी मृत्यु क्यों मांगनी चाहिए? मुझे पता है कि शिक्षक हुआन डीन के वापस आने तक चीज़ों को खींचना चाहते हैं, लेकिन क्या सुलुबाई आपकी इच्छा पूरी करेगी? मेहर का विश्लेषण सुनकर हुआन योंग की अभिव्यक्ति कठोर हो गई। इन कुछ वर्षों में डीन सांसारिक विचारों से दूर रहे और अकादमी के अधिकांश मामलों का प्रबंधन नहीं किया, जिससे सुलुबाई को रिक्त स्थान भरने का मौका मिला। एल्डर्स काउंसिल में लगभग अधिकतर लोग पहले से ही थे। जैसा कि मेहर ने कहा, अब एल्डर्स काउंसिल में जाना मारे जाने से अलग नहीं था। तो नाइन हेवेंस रोड ही मेरा एकमात्र रास्ता है। पहाड़ के पीछे असेंबली हॉल में छह बुज़ुर्ग मौजूद थे। सुयुबाई, दो डिप्टी डीन और तीन अन्य बुज़ुर्गों के अलावा ये छह लोग और डीन डैन वो अकादमी में सर्वोच्च प्राधिकारी थे। बेशक डीन का अधिकार सर्वोपरि था। वह एक शब्द से अकादमी में हर चीज़ पर वीटो लगा सकता था, क्योंकि वह ट्रैंक्विल क्लाउड संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करता था। डिप्टी डीन और एल्डर्स अर्थ रैंक का एक छात्र अकादमी में पूरी तरह से अराजक था और उसने दिनदहाड़े दो साथी छात्रों की बेरहमी से हत्या कर दी। आज मैंने सभी को यह बैठक आयोजित करने के लिए आमंत्रित किया है ताकि हम चर्चा कर सकें कि हमें इस छात्र के साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए। सुयुबाई ही वह व्यक्ति थी जिसने सभी को बुलाया था, इसलिए उसे स्पष्ट रूप से चीज़ों को उत्तेजित करना पड़ा। अर्थ रैंक का एक छात्र इतना साहसी होने का साहस करता है। इसमें चर्चा करने को क्या है, बस उसे तुरंत मार डालो, यह सुनकर एक डिप्टी डीन भड़क उठे। यह सही है। अकादमी के नियमों के अनुसार साथी छात्र की हत्या करना मृत्युदंड है। इस बैठक की क्या ज़रूरत है? एक और बुज़ुर्ग ने सहमति व्यक्त की। बड़ी सु, मुझे आश्चर्य है कि यह छात्र कौन है, इस समय दूसरे डिप्टी डीन ने पूछने के लिए अपना मुँह खोला। सुयुबाई ने उस पर अप्रसन्न दृष्टि डाली। ये बंदा हमेशा सहयोग नहीं करता। गंभीर रूप से परेशान करने वाला। डैन वो अकादमी में दो डिप्टी डीन थे, एक मार्शल और एक कीमिया। जो डिप्टी डीन अभी सहमत हुए थे, उन्हें झांग सोंगताओ कहा जाता था। डिप्टी डीन जो मार्शल दाव में विशेषज्ञ थे। जिसने सवाल पूछा वह अल्केमी दाव के डिप्टी डीन who Changsheng थे। Who Changsheng Jiang यून्हे के कट्टर अनुयायी थे और ऐसे व्यक्ति भी थे जिन्हें सत्ता संघर्ष पसंद नहीं था। वह ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने कीमिया दाओ का पूरे दिल से अनुसरण किया। इसलिए इन सभी वर्षों में मूल रूप से उनकी कोई उपस्थिति नहीं थी। यहाँ तक कि एल्डर्स काउंसिल में भी उन्होंने वस्तुतः अपने मतदान के अधिकार को त्याग दिया। वह आज जानबूझकर गलतियाँ नहीं निकाल रहा था। वह सहज रूप से और अधिक जानना चाहता था।
आखिरकार छात्र डैन वो अकादमी के बहुमूल्य संसाधन थे। यदि उन्होंने गलती से एक प्रतिभाशाली व्यक्ति को मार डाला तो लाभ की तुलना में हानि अधिक होगी। हालाँकि साथी छात्रों की हत्या अनिवार्य रूप से मृत्युदंड थी, फिर भी वह यह पता लगाना चाहता था कि क्या हो रहा था। कौन जानता था कि किन राज्य की डैन वो अकादमी में दूसरा मो यूंटियन उपस्थित होगा। इस छात्र का नाम मिहिर है, पूरा पागल। अकादमी में प्रवेश करने से पहले ही उनका ट्रैक रिकॉर्ड खराब था। कुछ दिन पहले कौन जानता है कि उसे कौन सा सौभाग्य मिला कि उसकी ताकत अचानक बढ़ गई। अप्रत्याशित बात यह थी कि उसने आज लगातार दो साथी छात्रों की बेरहमी से हत्या कर दी। मुझे संदेह है कि शायद उसे कोई राक्षसी पथ की साधना का विधान मिल गया होगा, तभी तो उसने अपना दिमाग खो दिया और ऐसा निर्दयी काम कर डाला। सुयुबाई ने महत्वपूर्ण बिंदुओं को टाल दिया और तुच्छ बातों पर ध्यान केंद्रित करते हुए मिहिर को एक आत्मघाती पागल बताया। अधिकांश बुजुर्ग पहले से ही उसके पक्ष में खड़े थे, अब बात करने को भी कम रह गया था। चूंकि यही मामला है तो चर्चा करने की कोई जरूरत नहीं है। उसके असेंबली हॉल में पहुंचने के बाद सीधे उसे मौत की सजा सुना दो, झांग सोंगताओ ने लापरवाही से कहा। एक डिप्टी डीन के रूप में उनके शब्दों में एक निश्चित वजन होता था। इन कुछ वर्षों में सुयुबाई ने उसे अपनी ओर खींचने के लिए गुप्त रूप से अनगिनत खजाने उपहार में दिए। दोनों पहले से ही एक ही तरह के हैं। जहां तक अन्य बुजुर्गों की बात है, उनके पास सुयुबाई जितना अधिकार नहीं था और न ही वे उनके जितने मजबूत थे। उसके दबाव और अनुनय के तहत वे स्वाभाविक रूप से उसके जागीरदार बन गए। दूसरा, इतना क्रूर पागल, अगर हम उसे मारेंगे नहीं तो उसे रखने का क्या मतलब है? एक बुजुर्ग ने कहा। मैं भी सहमत हूं। मिहिर को मारने के लिए सभी को सर्वसम्मति से सहमत देखकर, चाहे हु चांगशेंग ने अपना वोट डाला हो या नहीं, जाहिर तौर पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए वह चुप भी रह सकता है। जब सुयुबाई ने स्थिति देखी तो वे गुप्त रूप से प्रसन्न हुए। मिहिर वह गुंडा बिल्कुल अराजक था। उसने न केवल साथी छात्रों को मारने की हिम्मत की, बल्कि उसे एक पुराने पादरी को डांटने की हिम्मत भी दिखाई। सो और ये परिवार के बीच दुश्मनी के बिना भी वह आज उसे मौत की सजा सुनाएगा। जहां तक कारण की बात है, सुयुबाई को वास्तव में इसके बारे में पहले से ही पता था। यह वास्तव में लिन तियानचेंग ही था जिसने सबसे पहले मामले को भड़काया और मिहिर की नौकरानी को तब तक मजबूर किया जब तक वह गंभीर रूप से घायल नहीं हो गई और मृत्यु के कगार पर नहीं पहुंच गई। मगर इससे क्या? मिहिर मौत की तलाश कर रहा था ताकि दूसरों को दोषी न ठहराया जा सके। ठीक उसी तरह कुछ लोगों ने एकजुट होकर अर्थ रैंक के एक छात्र के जीवन और मृत्यु का कारण पूछे बिना ही उसका निर्धारण कर दिया। सिवाय इसके कि उन्होंने काफी देर तक इंतजार किया, फिर भी मिहिर नहीं पहुंचे। बल्कि यह फेंग रोकिंग और हुआन योंग थे जो आए थे। आप दोनों क्या रहे हो? मिहिर कहाँ है? मुझे मत बताओ कि तुम दोनों ने उसे सजा से भागने में मदद की थी। फेंग रोकिंग और हुआन योंग को बोलने का मौका भी नहीं मिला और सुलुबाई ने पहले ही उन्हें जज कर लिया। हुआन योंग ने सुलुबाई की ओर देखा और ठंडे स्वर में मुस्कुराते हुए कहा, अगर उसने सजा से बचने की कोशिश की तो क्या इससे आपकी इच्छा पूरी नहीं होगी? आराम करना। मिहिर इतना मूर्ख नहीं है।
प्रारंभ में हुआन योंग अभी भी स्थिति से बेखबर था। फेंग रोकविंग द्वारा बताई गई बातों के बाद ही उन्हें स्थिति के बारे में जानकारी मिली। वास्तव में उसने मेहर को भागने में मदद करने और डीन के लौटने के बाद अकादमी में लौटने पर भी विचार किया, लेकिन मेहर ने रिजेक्ट कर दिया था। यदि मेहर भाग जाता है तो सुपरिवार दबाव बनाने और ये परिवार से निपटने के लिए वान परिवार के साथ सहयोग करने के इस अवसर का लाभ उठा सकता है। ये हैंग फिलहाल एकांत में था और उसे परेशान नहीं किया जा सकता था। मिहिर इस मामले को अकेले ही उठाना चाहता था। हुआन योंग पूरे दिल से मार्शल आर्ट के प्रति समर्पित था और अपने दिमाग को इन योजनाओं के इर्द गिर्द नहीं लपेट सकता था। हालांकि फेंग रोकिंग का जन्म शाही परिवार में हुआ था और वह स्वाभाविक रूप से इन चीजों के प्रति संवेदनशील थे। जब वह भागा ही नहीं तो आया क्यों नहीं? मुझे मत बताओ कि उसे अभी भी इस बुजुर्ग की जरूरत है जो उसे आमंत्रित कर सके। सुयुबाई ने गहरी आवाज में पूछा। फकफक करना, उसे यहां क्यों आना चाहिए? आपने शायद पहले ही विवरण को अलंकृत कर दिया और दो डिप्टी डीन के साथ साथ बड़ों को भी मूर्ख बना दिया और आपने मेहर को पहले ही मौत की सजा दे दी। क्या मैं सही हूं? मुझसे यह मत कहो कि उसे यहां आकर मर जाना चाहिए। हुआन योंग ने उपहास किया। अपमान! आप एल्डर्स काउंसिल के अधिकार पर सवाल उठाने की हिम्मत करते हैं? क्या आप अब प्रशिक्षक नहीं बनना चाहते? सुयुबाई गुस्से में आ गई। क्या यह एल्डर्स काउंसिल का अधिकार है या आपका अधिकार है? लोगों की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश मत करो। हुआन योंग ने बिल्कुल भी हार नहीं मानी और सुयुबाई के बिल्कुल विरोधी थे। ठीक है, ठीक है, तुम दोनों बहस करना बंद करो। मुख्य पात्र यहां नहीं है, झगड़ने से क्या फायदा? हुयान, आपने कहा कि एल्डर सु ने विवरणों को अलंकृत किया। क्या ऐसा हो सकता है कि मिहिर ने किसी की हत्या नहीं की हो? हू चांगशेंग ने तभी हस्तक्षेप किया। हुआन योंग के मन में अभी भी हू चांगशेंग के प्रति अच्छी अनुकूल धारणा थी, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से उसका खंडन नहीं करेगा। हुआन योंग ने आदरपूर्वक अपने हाथों से सलाम किया और कहा, यह सच है कि मिहिर ने किसी को मार डाला, लेकिन इसका एक कारण है, न कि सुलुबाई ने किस राक्षसी पथ के राक्षस के बारे में कहा था। हुआन योंग ने बताया कि कैसे लुएर के साथ लगभग बलात्कार हुआ था और वह मरने ही वाली थी, जिससे मिहिर क्रोधित हो गया। यह सुनने के बाद हू चांगशेंग ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। क्या यह घटना उस समय मो युंटियन के प्रकरण के समान नहीं थी? हू चांगशेंग ने सुयुबाई की ओर रुख किया और कहा, एल्डर सु, ऐसा लगता है कि इस सामान्य मामलों के विभाग को वास्तव में ठीक से पुनर्गठित करने की आवश्यकता है। सुयुबाई की स्थिति हू चांगशेंग से नीची थी, इसलिए उन्होंने स्वाभाविक रूप से खंडन करने की हिम्मत नहीं की। उन्होंने उत्तर दिया, डीन हू सही हैं। भले ही डीन हू ने कुछ नहीं कहा, मैं इस मामले के बाद सामान्य मामलों के विभाग को भी साफ कर दूंगा, लेकिन फिलहाल सबसे अहम मामला मेहर के मामले से निपटना है। भले ही उसके पास कोई भी कारण हो, लगातार दो लोगों की हत्या करना अकादमी के नियमों को चुनौती देना है। यह एक मिसाल नहीं बननी चाहिए। भले ही उसके पास चीजों को करने का कोई कारण हो, उसके सुधार की गति सामान्य ज्ञान को नष्ट कर देती है। इसकी बहुत संभावना है कि वह राक्षसी पथ का कौशल विकसित कर रहा है। हम उसके जैसे व्यक्ति को कैसे छोड़ सकते हैं? यह सही है। डैन वो अकादमी साथी छात्रों को मारने से मना करती है। हत्यारों को पहले ही मौत की सजा सुनाई जा चुकी थी। मुझे यह मत बताएं कि हमें मेहर के लिए अपवाद बनाना चाहिए। उसके पास क्या क्षमताएं हैं? मेरा विचार अब भी उसे मार डालने का है।
झांग सोंगताओ ने कहा, मैं डीन झांग की राय से सहमत हूँ। इसे प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए। मैं भी सहमत हूँ। स्थिति को देखकर फेंग रुओकिंग आगे आई और कुछ लोगों की ओर झुकी और फिर उसने कहा, रुओकिंग यहाँ मिहिर के लिए हस्तक्षेप करने के लिए नहीं है, बल्कि दो डिप्टी डीन और बुजुर्गों को सूचित करने के लिए है कि मिहिर नाइन हेवंस रोड को चुनौती देने की तैयारी कर रहा है तीन दिन बाद, इसलिए वह इस बैठक में शामिल नहीं होंगे। क्या वह नाइन हेवेंस रोड को चुनौती देना चाहता है? छठे स्तर का सार क्यूई क्षेत्र नाइन हेवेंस रोड पर ले जा रहा है। हाँ हाँ हाँ। क्या उसने सोचा था कि ऐसा करने से वह मृत्युदंड से बच जाएगा? चूंकि वह मरना चाह रहा है तो मैं देखूंगा कि वह नाइन हेवेंस रोड पर कैसे मरता है। सुयुबाई जोर से हंस पड़ी।